Hello friends, welcome back. आप सभी का स्वागत है Ancient History या भारत के प्राचीनइतिहास के लेक्चर नंबर आठ में। मुझे उम्मीद है कि पिछले सात लेक्चर्स आपको पसंद आए होंगे और सातवां लेक्चर, सेवेंथ लेक्चर जहां हमने छोड़ा, जो कि ओल्ड स्टोन एज पर था, वहीं से आज शुरू करते हैं आज के लेक्चर की। आज का ये जो एट्थ लेक्चर है ये है बेसिकली नियोलिथिक एज, जो कि आज के लेक्चर का हमारा फर्स्ट पार्ट होगा, और जो सेकंड पार्ट होगा आज का हमारा लेक्चर का वो होगा चैल्कोलिथिक कल्चर्स। और जब हम ये दोनों पार्ट और आज का लेक्चर कंप्लीट कर लेंगे तो नेक्स्ट लेक्चर से फिर शुरू होगा भारत का प्राचीनइतिहास की पहली civilization, the Harappan culture, the Indus valley civilization. तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले लेक्चर नंबर एट का पहला part, the Neolithic age. Neolithic age को फर्स्ट फूड प्रोड्यूसर्स और एनिमल कीपर्स भी कहा जाता है। इसका मतलब नियोलिथिक एज में जो लोग थे उनको माना जाता है कि सबसे पहले अगर किसी ने कल्टीवेशन शुरू किया, किसी ने फूड को प्रोड्यूस करना शुरू किया, किसी ने एनिमल्स को डोमेस्टिकेट करना शुरू किया या जानवरों को रखना शुरू किया, उनको अपनी सिविलाइजेशन, अपने कल्चर, अपने सबसिस्टेंस, अपने जीवन यापन के लिए यूज में लाना शुरू किया, तो वो थे नियोलिथिक पीपल। और ये नियोलिथिक पीपल की ये दो खास बातें कि यही वो लोग थे जिन्होंने पहली बार कल्टीवेशन, एग्रीकल्चर की शुरुआत की, और यही वो लोग थे जिन्होंने बेसिकली डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स को बेसिकली स्टार्ट किया, जिनकी वजह से इनकी जो कैपेसिटी थी अपने कल्चर को, अपने सिविलाइजेशन को सपोर्ट करने की, वो कई गुना बढ़ती चली गई। और इसी वजह से इन्होंने फिर रास्ता बनाया पहली सिविलाइजेशन, पहली सभ्यता के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले डिटेल में थोड़ी सी बात हो जाए कि ये जो अर्लीएस्ट रूरल सेटलमेंट्स थे बलूचिस्तान में, जो नियोलिथिक एज है पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, इसके ज्यादातर रिमेन्स हमें सब कॉन्टिनेंट के किस पार्ट में मिले हैं। सबसे पहले वर्ल्ड कॉन्टेक्स्ट की बात हो जाए कि सर इंडियन सब कॉन्टिनेंट में तो बाद में बताइएगा, पहले आप ये बताइए कि वर्ल्ड के कॉन्टेक्स्ट में न्यू स्टोन एज या नियोलिथिक एज आखिर शुरू कब हुई। तो एक वाइल्ड गैस लीजिए, अगर पिछला लेक्चर किसी को भी आप में से याद है तो थोड़ा सा गैस करिए कि ओल्ड स्टोन एज कहां पर खत्म हुई। अब जहां ओल्ड स्टोन एज खत्म होगी लगभग वहीं से न्यू स्टोन एज शुरू होगी, वहीं से नियोलिथिक एज भी शुरू होगी। तो जो न्यू स्टोन एज है या नियोलिथिक एज है, ये स्टार्ट हुई लगभग 9000 बीसी से।
और जो नियोलिथिक सेटलमेंट्स हैं जो इंडियन सबकॉन्टिनेंट में आज तक हमको मिल पाए हैं, वो सबसे पुरानी उनकी अगर आप डेटिंग करें तो वो है 7000 बीसी। मतलब वर्ल्ड में 9000 बीसी से नियोलिथिक कल्चर शुरू हो गए, नियोलिथिक एज स्टार्ट हो गई, लेकिन इंडिया में या इंडियन सबकॉन्टिनेंट में लगभग 2000 इयर्स के बाद लगभग 7000 बीसी से स्टार्ट हुए और जिसके रिमेन्स हमको मिले हैं कहां पर, जिसके रिमेन्स हमको मिले हैं बलूचिस्तान, जो कि अभी पाकिस्तान में सिचुएटेड है, उसमें एक जगह है। कौन सी जगह होगी वो? मेहरगढ़। मेहरगढ़ साउथ बैंक जो है बोलन रिवर का, जिसको कोची प्लेन भी कहा जाता है, वहां से बेसिकली सिचुएट करती है और इस बेसिकली बोलन रिवर को ब्रेड बास्केट ऑफ बलूचिस्तान भी कहा जाता है। मतलब इतनी फर्टाइल है वहां की लैंड कि पूरे बलूचिस्तान में जो सप्लाई होती है फूड प्रोडक्ट्स की, उसमें बोलन रिवर का जो कोची प्लेन है उसका एक मेजर रोल है। तो बोलन रिवर के कोची प्लेन जो कि पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रोविंस में सिचुएटेड है, वहां पर इंडियन सबकॉन्टिनेंट में नियोलिथिक एज के सबसे पुराने रिमेन्स, जो कितने पुराने हैं, 7000 इयर्स। और वर्ल्ड में नियोलिथिक एज कब स्टार्ट हुई? 9000 बीसी। जो सेटलमेंट्स हैं जो कि इंडस प्लेन्स के एज पे हैं, वो सबसे बड़े नियोलिथिक सेटलमेंट्स माने जाते हैं। और ये नियोलिथिक सेटलमेंट्स बीच में पड़ते हैं, एक तरफ मेडिटेरेनियन सी आ गया और दूसरी तरफ हमारी इंडस रिवर। इन दोनों के बीच में बलूचिस्तान प्रोविंस में जो ये लार्ज बेसिकली रिमेन्स हमें मिले हैं नियोलिथिक के, ये सबसे प्रोमिनेंट रिमेन्स हैं बेसिकली पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। और दोस्तों, जैसा मैं अभी आपसे लेक्चर के शुरुआत में कह रहा था कि नियोलिथिक पीपल, नियोलिथिक एज या न्यू स्टोन एज के लोग, सेटलर्स ही वो लोग हैं जिन्होंने एनिमल्स को डोमेस्टिकेट करना शुरू किया, उनको पालना शुरू किया, उसके साथ इन्होंने सीरियल्स को प्रोड्यूस करना शुरू किया, चाहे फिर वो वीट हो, बार्ले हो, राइस हो, ये सारी शुरुआत इनके प्रोडक्शन की किस एज से हुई? नियोलिथिक कल्चर से। अब नियोलिथिक कल्चर 9000 बीसी से स्टार्ट हुए, इंडिया में 7000 बीसी से स्टार्ट हुए और लगभग 5500 बीसी में फ्लड्स की वजह से ऐसा लगता है कि इसमें एक डिसकंटिन्यूटी देखने को मिली। लेकिन 5000 बीसी के आसपास फिर से जो एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज बेसिकली इस फ्लड्स की वजह से डिस्ट्रॉय हो गई थी, डिस्टर्ब हो गई थी, वो वापस से उन्होंने अपना प्रोमिनेंट स्थान लेना शुरू किया।
और यह तभी पॉसिबल हो पाया जब नियोलिथिक एज के लोगों ने उस वक्त के जो स्टोन टूल्स थे और बोन टूल्स थे उन दोनों का एक्सटेंसिव लेवल पे बेसिकली यूज किया। मतलब पत्थर से बने औजार और हड्डियों से बने औजार, इन दोनों को उन्होंने यूज किया सीरियल्स को ग्रो करने में, एग्रीकल्चर को बढ़ाने में, एग्रीकल्चर को और भी ज्यादा प्रोडक्टिव बनाने में। और जब ये चीजें होना शुरू हो गई, उसकी वजह से डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, मतलब एनिमल्स का पालना भी बेसिकली पॉसिबल हो पाया। और जब ये चीजें पॉसिबल हो गई कि एग्रीकल्चर भी हम प्रोड्यूस कर पा रहे हैं, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स भी हम कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से सरप्लस जो प्रोडक्शन हमारा हो रहा है उसको हम स्टोर करना शुरू कर देंगे। और जब स्टोर करना शुरू कर देंगे तो आप एक सेटल्ड लाइफ जीना शुरू कर देंगे। इससे पहले के जो लोग थे वो बेसिकली इस तरीके से मान लीजिए कि सुबह उठे, आज कमाया, खाया, खत्म हो गया, फिर दूसरी जगह चले गए। वहीं पे नियोलिथिक एज से नई शुरुआत हुई कि हम इतना प्रोड्यूस कर लेंगे कि हमारे पास आज के खाने के लिए तो है ही है, साथ ही साथ इतना एक्स्ट्रा भी बच रहा है कि हम अगर अगले कुछ दिन तक ना भी कमा पाए तो भी हमारे पास सरप्लस स्टोर्ड है, हमारे पास एनिमल्स भी हैं, तो फिर हम बेवजह एक जगह से दूसरी जगह क्यों घूमते रहें। अच्छा, अगर डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स की अगर हम बात कर लें तो कौन से ऐसे जानवर होंगे जो शुरुआत में या उस वक्त बेसिकली सबसे पहले डोमेस्टिकेट किए गए होंगे? तो इनिशियली ऐसा लगता है कि गोट्स या बकरियां या बकरे सबसे पहले डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स में से हो सकते हैं, लेकिन उसके बाद आप कैटल ले लें, आप शीप ले लें, इन सब का डोमेस्टिकेशन भी धीरे-धीरे शुरू हो गया दोस्तों। और इवेंचुअली कैटल बेसिकली सबसे ज्यादा डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स में से आने लगी। मतलब बेसिकली गाय भैंस हमारी सबसे ज्यादा, सबसे फेवरेट, सबसे फेवरेट डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स में से आने लगी। अब हम बात कर लें कि वो कौन से बेसिकली क्रॉप्स थी, कौन से एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स थे, प्रोड्यूस थी जो सबसे पॉपुलर थे उस वक्त। गैस करिए। बाजरा? नो। रागी? नहीं। उस वक्त सबसे इंपॉर्टेंट बेसिकली जो सीरियल्स थे वो थे व्हीट एंड बार्ले। ये दो सीरियल्स सबसे पहले प्रोड्यूस करना शुरू हुए। डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, चाहे वो गोट्स हो, कैटल्स हो, शीप्स हो, इनका डोमेस्टिकेशन शुरू हुआ। और यहीं से बेसिकली ये कल्चर जो है, जो अलग बनाता है नियोलिथिक एज को, ये दोनों क्वालिटीज इसको बेसिकली स्टैंड आउट करती हैं दोस्तों। कैटल रियरिंग मतलब जब आप गाय भैंस पाल रहे हैं तो उसका मेन्योर प्रोड्यूस होता है, उससे एग्रीकल्चर को हेल्प मिली। एग्रीकल्चर को जब हेल्प मिली उस खाद की वजह से, तो और ज्यादा आप प्रोड्यूस कर पाए। जब आप और ज्यादा प्रोड्यूस कर पाए तो आप और कैटल्स रख पाए।
जब आप और कैटल्स रख पाए तो आप और ज्यादा बेसिकली एग्रीकल्चर या सीरियल्स प्रोड्यूस कर पाए। जब इतना ज्यादा प्रोड्यूस आप करने लगे कि आपका जो डेली कंजम्पशन है उससे कहीं ज्यादा आपका प्रोडक्शन है, तो फिर आपको उस प्रोड्यूस को रखने के लिए स्टोरेज प्लेसेस चाहिए। और ऐसे स्टोरेज प्लेसेस को क्या कहा जाता है? ग्रेनरीज। और ये ग्रेनरीज अलग-अलग जगह पूरे सब कॉन्टिनेंट में हमें मिली हैं। और ये किस चीज की बनी होंगी ग्रेनरीज? ये ग्रेनरीज बनी है मड ब्रिक्स, मतलब मिट्टी की ईंटों की। और इनसे ग्रेनरीज भी बनाई जाती थी और ग्रेनरीज के साथ साथ जो ड्वेलिंग्स, मतलब जो रहने की जगह थी, वो भी इन मड ब्रिक से ही बनाई जाती थी दोस्तों। तो ये दोनों चीजें, चाहे ग्रेनरी हो चाहे बेसिकली ड्वेलिंग्स हो, मड ब्रिक्स दोनों ही कामों में आती थी। तो एक बार फिर से समाप्त कर लें, स्टोन और बोल्ट स्टोन का यूज करके एग्रीकल्चर को बढ़ावा दिया। एग्रीकल्चर जब बढ़ी तो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल शुरू हुआ। डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स के मैन्योर प्रोडक्ट्स ऐसा से जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस थी वो कई गुना मल्टीफोल्ड होने लगी। जब एक्स्ट्रा प्रोड्यूस होने लगा तो उसको स्टोर करने के लिए हमें ग्रेनरीज की जरूरत पड़ी। और ग्रेनरीज किससे बनी? मड ब्रिक से बनी। और मड ब्रिक्स ग्रेनरीज पूरे सब कॉन्टिनेंट में हमें अलग-अलग कई बार जगह मिली हैं। कुछ जगह अगर हम देख लें तो शायद बर्न्ड ब्रिक्स ग्रेनरीज भी हमको मिली, बट ज्यादातर जगह normal regular mud brick granaries का ही बेसिकली डोमिनेंस देखने को मिला है। जो पीरियड रहा 4500 टू 3500 बीसी, लगभग 1000 इयर्स का पीरियड रहा। इसमें जो कोची प्लेन है बलूचिस्तान का, वहां से बेसिकली एक्सपेंशन होना शुरू हुआ एग्रीकल्चर का, ये पहुंचा इंडस प्लेन तक। एग्रीकल्चर यहां से हमें लगता है सबसे पहले 7000 बीसी में स्टार्ट हुई, कोची प्लेन, बलूचिस्तान प्रोविंस, पाकिस्तान, यहां से एग्रीकल्चर फैलते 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 इंडस वैली प्लेन्स तक बेसिकली आई। और जैसे जैसे एग्रीकल्चर बेसिकली यहां प्लेन्स तक आई तो इस ग्रेन को स्टोर करने के लिए ग्रेनरीज हो गई, लेकिन इस ग्रेन को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए फिर आपको जरूरत पड़ी बर्तनों की। तो इस तरीके से जैसे हिंदी में एक है कहावत कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है, उसी तरीके से बेसिकली जब आपको जरूरत महसूस हुई इस एक्स्ट्रा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस की वजह से कि इसको ट्रांसपोर्ट कैसे करें, इसको डिस्ट्रीब्यूट कैसे करें, इसको एक जगह से दूसरी जगह कैसे ले जाएं, उसको फैसिलिटेट करने के लिए, उसको पॉसिबल बनाने के लिए शुरुआत हुई बेसिकली पॉटरी की। और अगर हम 5000 बीसी तक देख लें तो ऐसा लगता है कि 5000 बीसी तक पॉटरी के हमको कोई निशान नहीं मिले हैं। लेकिन 4500 बीसी के बाद ऐसा लगता है जिस तरह की पॉटरी हमको देखने को मिली है पूरे सब कॉन्टिनेंट में कि पॉटर्स व्हील, जो कुम्हार का चाक होता है जिसको आप घुमाते हैं और उस पर अलग-अलग मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, इसकी नॉलेज लगभग 4500 बीसी से सब कॉन्टिनेंट में डेवलप होना स्टार्ट हो गई थी दोस्तों। और जब आपने पॉट्स बनाना शुरू कर दिया, जब आपने ग्रेनरीज बनाना शुरू कर दिया, जब आपने एक्स्ट्रा प्रोड्यूस को ग्रेनरीज में रखना शुरू कर दिया, पॉट्स को उनके ट्रांसपोर्टेशन के लिए बेसिकली यूज कर दिया, तो क्रिएटिव ह्यूमन माइंड उसको लगा जब पॉट्स मैंने बना लिए, पॉटर्स व्हील मुझे 4500 बीसी से पता चल गया, तो क्यों ना अब मैं इन पॉट्स को थोड़ा सा कलरफुल बना लूं, थोड़ा सा ब्यूटीफुल बना दूं, थोड़ा सा पेंट कर दूं। तो फिर स्टार्ट हुआ पेंटिंग ऑफ द पॉट्स। अब अगर हम देख लें ड्राइड बेसिन जो है हाकरा का, जो हाकरा क्या है, जैसा हमने ज्योग्राफिकल सेटिंग्स में कहा, इंडस की एक ट्रिब्यूटरी है, लेकिन बारिश काफी कम होती है। और हाकरा जो बेसिन है, जिसको रिवर सरस्वती भी कहा जाता है, रिवर सरस्वती या हाकरा रिवर का जो एरिया है जहां बारिश कम होती है, वहां पर हमको 47 लेटर नियोलिथिक सेटलमेंट्स देखने को मिले हैं। मतलब substantial amount of later Neolithic settlements मिले हैं। और यही लगता है कि जो हमारी पहली सबसे पुरानी सिविलाइजेशन कौन सी है इंडियन सबकॉन्टिनेंट की, Indus valley civilization, Harappan civilization. तो सबसे ज्यादा जो सेटलमेंट्स मिले हमें लेटर, मतलब बाद के नियोलिथिक एज के, वो मिले हैं हमें हाकरा बेसिकली जो बेसिन है यहीं के आसपास डेवलप होना बाद में शुरू हुआ होगा इंडस वैली सिविलाइजेशन या हड़प्पन कल्चर। इसके अलावा हमें नियोलिथिक साइट्स मिली हैं हमारे विंध्यन माउंटेन्स पे लगभग 5000 बीसी। लेकिन जो साउथ इंडिया की अगर हम बात करें when it comes to Neolithic settlements, तो साउथ इंडिया में हमें नियोलिथिक सेटलमेंट्स 2500 बीसी या 2500 बीसी से पुराने नहीं मिले हैं। तो ऐसा लगता है कि नियोलिथिक एज बलूचिस्तान से होते होते इंडस प्लेन्स तक पहुंची, इंडस प्लेन से Indus valley civilization Harappan culture develop हुआ और बाद में फिर नियोलिथिक एज लगभग 2500 बीसी के आसपास साउथ इंडिया तक पहुंच पाई। कई सारे ऐसे एरियाज हैं, चाहे वो साउथ इंडिया हो या फिर ईस्टर्न इंडिया हो, जहां पे जो नियोलिथिक एज से रिलेटेड एविडेंस मिले हैं वो हमें 1000 बीसी या 1000 बीसी से पुराने नहीं मिले हैं। जो नियोलिथिक एज के टूल्स थे या लोग थे वो generally polished stone tools use करते थे। और कौन सा इनका फेवरेट टूल हुआ करता होगा?
तलवार, स्वॉर्ड, सिकल, हसिया? नो। इनका जो फेवरेट बेसिकली टूल हुआ करता था पॉलिश्ड स्टोन टूल, वो हुआ करता था स्टोन एक्सेस, मतलब पत्थर की बनी हुई कुल्हाड़ियां। और ये हमें लार्ज नंबर में मिले हैं। अगर आप हिली ट्रैक्स देख लें, मतलब जहां जहां पहाड़ देख लें आप, चाहे हिमालयन रेंज देख लें, आप पोटवा प्लेटो देख लें, जहां जहां हिली रीजन से विंध्यास देख लें, यहां पर हमको लार्ज अमाउंट्स में पॉलिश्ड स्टोन टूल के बेसिकली स्टोन एक्सेस मिली है। जो स्टोन एक्सेस थी ये पहले वाले मतलब ओल्ड स्टोन एज के लोग भी यूज करते थे। इनफैक्ट अगर आपको स्टोन एक्सेस या एक्सेस से कोई हमारे पुराने एपिक कैरेक्टर बेसिकली आप रिमेंबर कर सकते हैं तो वो है भगवान परशुराम, जिनको दिखाया जाता था कि भगवान परशुराम का फरसा या एक्स बिल्डिंग हीरो। तो यह भी माना जा सकता है, हो सकता है एंशिएंट टाइम से ऐसे हमारे डाइटी रहे हों या हमारी सोसाइटी का ऐसा कैरेक्टर रहा हो जिसने इंस्पायर किया हो भगवान परशुराम के बेसिकली रोल को, या हो सकता है भगवान परशुराम के रोल से इंस्पायर हो और बहुत सारी चीजें। तो कौन सा सबसे इंपॉर्टेंट टूल रहा? Polished stone, stone axes. बहुत सारे एक्सेस, अलग-अलग टाइप की एक्सेस यूज हुआ करती थी नियोलिथिक सेटलर्स की पूरे सब कॉन्टिनेंट में, और उन टाइप्स ऑफ एक्सेस के बेसिस पे तीन इंपॉर्टेंट सेटलमेंट्स हम बेसिकली पूरे सब कॉन्टिनेंट को डिवाइड कर सकते हैं। पहला नॉर्थ वेस्टर्न साइड, दूसरा नॉर्थ ईस्टर्न साइड, एंड तीसरा हमारा सदर्न सब कॉन्टिनेंट। अब इन एक्सिस की अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स हुआ करती थी, अलग-अलग टाइप हुआ करती थी। जैसे जो नॉर्थ वेस्टर्न ग्रुप, जो नॉर्थ वेस्टर्न एरिया में जिस तरह की हमको एक्सिस मिलती थी, कुल्हाड़ी मिलती थी, जनरली वो रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगुलर एक्सिस होती थी, जिसकी जो कटिंग एज थी वो थोड़ी सी कर्व्ड हुआ करती थी। इस तरीके से जो नॉर्थ ईस्टर्न ग्रुप है, नॉर्थ ईस्टर्न ग्रुप में पॉलिश्ड स्टोन एक्सिस हुआ करती थी, जिनका जो बट है, पिछला हिस्सा है, वो रेक्टेंगुलर हुआ करता था, लेकिन कई बार उसके जो होज थे वो शोल्डर टाइप के हुआ करते थे। अब तीसरा कौन सा टाइप का बेसिकली सेटलमेंट्स रह गया है? The southern India group. तो जो सदर्न इंडिया ग्रुप है, यहां जो हमें एक्सेस मिली वो जनरली इसकी ओवल साइड्स और पॉइंटेड बट, मतलब नुकीला इसका पिछला हिस्सा। तो अलग-अलग टाइप की स्टोन एक्सेस, अलग-अलग टाइप की पॉलिश्ड स्टोन एक्सेस के बेसिस पे नियोलिथिक सेटलर्स को नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ ईस्ट और साउथ इंडिया के बेसिस पे डिमार्केट किया गया है। अब स्टार्ट थोड़ा डिटेल में हम कर लें कि बेसिकली नॉर्थ वेस्ट पार्ट की और बोन्स टूल्स के यूज की, जिसमें दो बहुत इंपॉर्टेंट साइटें हैं। पहला बुर्जुआम एंड दूसरा जहां भी मेरी पोस्टिंग है चंदौली, इसके बेहद ही नजदीक चिरांद। जो नॉर्थ वेस्ट में अगर हम देखें तो जो कश्मीरी नियोलिथिक कल्चर्स हैं, इनकी एक बड़ी खास बात थी जो और कहीं देखने को नहीं मिली, कि जो कश्मीरी नियोलिथिक कल्चर्स हैं, इनकी जो ड्वेलिंग पिट्स थी, मतलब जहां यह रहते थे, उसमें बहुत वाइड वैरायटी के तो हमको सिरेमिक्स मिले हैं, बहुत अलग अलग टाइप के सिरेमिक्स और बर्तन देखने को मिले हैं। उसके अलावा एक बड़ी रेंज मिली है हमें स्टोन टूल्स, स्टोन टूल्स के साथ साथ बोन टूल्स की भी। और एक बड़ी पिक्यूलियर फीचर है कि यहां पर जो north west Kashmiri Neolithic cultures हैं, यहां हमको माइक्रोलिथ्स बिल्कुल भी देखने को नहीं मिले हैं। नॉर्थ वेस्ट अगर कश्मीरी नियोलिथिक कल्चर आप देख लें तो सबसे इंपॉर्टेंट जो साइट है यहां की, उसका नाम क्या है? अभी मैंने बताया था आपको, बुर्जुआम। बुर्जुआम का मतलब है the place of birch. Birch एक बड़ा सा ट्री होता है जो इस एरिया में ज्यादा मिलता है, और ये लगभग श्रीनगर से 16 किलोमीटर, मतलब श्रीनगर के जस्ट पास ही मैं कहूंगा, सिर्फ 16 किलोमीटर नॉर्थ वेस्ट में है। जो नियोलिथिक पीपल यहां नॉर्थ वेस्ट या कश्मीरी नियोलिथिक साइट्स में रहते थे, ये लेक साइट्स में रहते थे कि अगर कोई मान लीजिए लेक है, क्योंकि जम्मू कश्मीर तो लेक्स के लिए माना ही जाता है, इसके साइड में गड्ढे कर करके पिट्स बना बना के बेसिकली रहते थे। और ऐसा माना जाता है कि किस टाइप की इकोनॉमी, मतलब किस टाइप का ये प्रोफेशन में एंगेज होते होंगे, हंटिंग एंड, क्योंकि लेक के साइड में, वाटर बॉडीज के साइड में है फिशिंग। और यही लगता है कि हंटिंग और फिशिंग के बाद धीरे धीरे उन्होंने एग्रीकल्चर को, जब बलूचिस्तान से नियोलिथिक कल्चर पहुंचा इंडस वैली प्लेन के आसपास, और धीरे धीरे हमारा कल्चर नॉर्थ इंडिया में डेवलप होने लगा, फिर साउथ इंडिया में डेवलप होने लगा, तो ये हंटिंग और फिशिंग से ग्रेजुएट करके फिर एग्रीकल्चर की तरफ मूव करना इन्होंने शुरू किया। और यहीं पे एक इंपॉर्टेंट साइट है गुफकराल। गुफकराल का मतलब है केव ऑफ पॉटर। पॉटर का मतलब है कि जो बर्तन बनाता हो उसकी गुफा। यह है लगभग श्रीनगर से 41 किलोमीटर साउथ वेस्ट। और यहां पे हमें एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर के साथ साथ एनिमल हस्बेंड्री या डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, दोनों के ही साइंस मिले हैं दोस्तों। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ा जाए, जो कश्मीर के नियोलिथिक पीपल हैं, ये पॉलिश टूल्स तो यूज करते ही थे स्टोन के, उसके साथ साथ बहुत सारे टूल्स और वेपन से यूज करते थे बोन्स के बने हुए। तो अब हम स्टोन टूल से मूव कर रहे हैं बोन टूल्स की तरफ। यह एक बड़ा न्यू इंटरेस्टिंग पिक्यूलियर फीचर है। तो कश्मीर के लोग स्टोन टूल्स के साथ साथ लार्ज क्वांटिटीज में बोन टूल्स भी यूज करते थे दोस्तों। अच्छा, तो ये बात हो गई बुर्जुआम जो कि श्रीनगर के पास है। अगर एक और हम साइट देखें जहां पर बुर्जुआम जैसे लार्ज क्वांटिटीज में बोन टूल्स मिले हैं, तो इसको कंपेयर कर सकते हैं हम चिरांद से। जो चिरांद है ये पटना के पास में है, लगभग 40 किलोमीटर, ये नॉर्थ साइड ऑफ गैंगेस में है। और ये जो बोन टूल्स हमको चिरांद में मिले हैं ये जनरली एंटलर्स के बने होते थे। एंटलर्स का मतलब है जो हिरन होता है, हिरन के सींगों के बने या हॉर्न्स ऑफ द डियर। और ये ऐसा लगता है कि ये जो बोन टूल्स हमको चिरांद में मिले हैं ये लेटर नियोलिथिक सेटलमेंट्स जहां पे लगभग 100 सेंटीमीटर्स ऑफ रेनफॉल बेसिकली होती है, उस एरिया का एक पिक्यूलियर फीचर है दोस्तों। अब ये लार्ज जो सेटलमेंट्स पॉसिबल हो पाए पर्टिकुलरली चिरांद के आसपास या नॉर्थ ईस्टर्न के आसपास, ये पॉसिबल इसलिए हो पाए क्योंकि तो large tracts of open land, चार important rivers, Ganges, river Son, river Gandak and river Ghaghara, ये चारों क्योंकि मिलती हैं यहां पर बहुत सारे एलुवियल फर्टाइल प्लेन्स मिल जाते हैं। यहां पर बेसिकली सेटलमेंट्स बनना शुरू हो गए दोस्तों। और इस एरिया में हमें स्टोन टूल्स काफी कम मिलते हैं, लेकिन बोन टूल्स जो किसके बने हैं, एंटलर्स। एंटलर्स क्या होते हैं? डियर हॉर्न्स या हिरन के सींग, उनके बने हुए हमें चिरांद के आसपास ज्यादा मिलते हैं। दूसरी कौन सी साइट है जहां पे स्टोन टूल्स के साथ हमको बोन टूल्स भी मिलते हैं नियोलिथिक सेटलमेंट्स के? श्रीनगर के पास बुर्जुआम। एग्रीकल्चर या नियोलिथिक सेटलमेंट सबसे पुराने किस जगह हमें मिले हैं? बलूचिस्तान, बलूचिस्तान ऑफ पाकिस्तान। यहां से मूव होना शुरू हुआ हमारे इंडस एरिया में, इंडस एरिया से फिर बाकी इंडियन सब कॉन्टिनेंट में दोस्तों। अब बुर्जुआम के जो लोग थे किस टाइप की पॉटरी यूज करते होंगे? तो जो बुर्जुआम के लोग थे ये कोर्स ग्रे पॉटरी यूज करते थे दोस्तों। और एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज जो बुर्जुआम के लोग थे हमने देखा ये लेक के साइड में पिट्स में बेसिकली रहा करते थे। Hunting and fishing, hunting and fishing के बाद agriculture and domestication of animals या एनिमल हस्बेंड्री। और एक बड़ी ऐसी पिक्यूलर फीचर जो वर्ल्ड में कहीं देखने को नहीं मिला मुझे लगता है कि जब इनकी डेथ हो जाती थी, इनको बरी किया जाता था, दफनाया जाता था, इनके साथ इनके डॉग्स को भी दफनाया जाता था उन ग्रेव्स में। बड़ी इंटरेस्टिंग फीचर, हो सकता है कि जो कनेक्शन उस वक्त माना जाता हो मास्टर एंड डॉग का, उसको इस तरीके से माना जाए कि लाइफ के बाद भी दोनों एक साथ रहें। ये हमें बताते हैं कि किस तरह का अटैचमेंट हमको उस वक्त भी एनिमल्स के साथ रहा होगा। ये प्रैक्टिस जो है कि डॉग्स को मास्टर्स के ग्रेव में दफनाया जाए, बरी किया जाए, ये इंडियन सबकॉन्टिनेंट में और कहीं नहीं देखने को मिला है दोस्तों।
अब बुर्जोम की लगभग डेटिंग क्या होगी, मतलब कितनी पुरानी साइट है? 7000 बीसी तो हम बलूचिस्तान का कह चुके हैं, साउथ इंडिया का हम रफली 2500 बीसी टू 1000 बीसी कह चुके हैं। बुर्जवाम की जो साइट है वो लगभग 2700 बीसी पुरानी है। और अगर हम बुर्जवाम के साथ दूसरी कौन सी साइट है जहां पे लार्ज अमाउंट्स में बोन टूल्स मिले हैं और स्टोन टूल्स कम मिले हैं, जहां पर मेरी पोस्टिंग है उसके पास चंदौली से मिलता जुलता नाम चिरांद, पटना के पास में 40 किलोमीटर्स। तो ये जो चिरांद की जो साइट है ये 2000 बीसी से पुरानी नहीं लगती, इसलिए ऐसा लगता है कि ये जो साइट है ये लेट नियोलिथिक फेज की है दोनों ही साइट्स। इस वजह से जो बलूचिस्तान है और जो कश्मीर वैली के नियोलिथिक सेटलमेंट्स हैं, इन दोनों को हम जो नॉर्थ वेस्टर्न ग्रुप, किस बेसिस पे हमने डिवाइड किया था नियोलिथिक सेटलमेंट्स को, कि किस टाइप की एक्सिस यूज करते थे। एक हमने कहा था नॉर्थ वेस्टर्न, एक हमने कहा था नॉर्थ ईस्टर्न, एक हमने कहा था सदर्न। तो ये बात होगी नॉर्थ वेस्टर्न सेटलमेंट्स के। अब थोड़ा नॉर्थ ईस्ट की तरफ बढ़ा जाए, अगर हम चलें जो हिल्स ऑफ आसाम है, आसाम के पहाड़ हैं, पहाड़ी एरियाज हैं, वहां पर भी हमको कई सारे नियोलिथिक टूल्स लगातार देखने को मिले हैं। और खास तौर से अगर आप मेघालय के गारो हिल्स में चले जाएं या गारो हिल्स ऑफ मेघालय, तो वहां पर हमको काफी लार्ज क्वांटिटीज में नियोलिथिक टूल्स लगातार देखने को मिलते हैं दोस्तों। इसी के साथ north eastern frontier of India में भी नियोलिथिक हमको एविडेंस मिलता है। अब अगर हम बात कर लें विंध्यास की, जो कि बेसिकली मुझसे बहुत ज्यादा दूर नहीं है, लार्ज एक्सटेंट एमपी को क्रॉस करते हुए, यूपी को क्रॉस करते हुए, विंध्यास और कैमूर हिल्स, यहां भी हमको बेसिकली नियोलिथिक सेटलमेंट्स मिलते हैं। और विंध्यास में कहां मिलते होंगे? चंदौली जो मेरी तहसील है अभी चकिया, चकिया जैसे ही खत्म होगी डिस्ट्रिक्ट स्टार्ट हो जाएगा मिर्जापुर। तो मिर्जापुर और इलाहाबाद, जिसको प्रयागराज भी कहा जाता है, यहां पर यूपी के दोनों डिस्ट्रिक्ट्स में हमको लार्ज क्वांटिटीज में नियोलिथिक साइट्स देखने को मिली हैं। उसी तरीके से हम देखें कोल्दिवा और महागरा, इलाहाबाद डिस्ट्रिक्ट के दोनों जगह हमको नियोलिथिक एविडेंसेस काफी, काफी अमाउंट्स में देखने को मिले हैं। और इन एरियाज में हमको मिला है, इससे पहले हमको मिला था इन एरियाज में वीट एंड बार्ले, लेकिन ये जो इलाहाबाद, चिरांद, मिर्जापुर के सेटलमेंट्स हैं, यहां पर हमको कल्टीवेशन मिला है राइस का। जैसे चंदौली को rice bowl of eastern India कहा जाता है, rice bowl of eastern UP कहा जाता है। राइस एक बेसिकली मेजर कल्टीवेशन है और वो राइस का प्रोडक्शन हमें इन साइट में देखने को मिलता है। रफली ऐसा लगता है फिफ्थ मिलेनियम बीसी, मतलब रफली अराउंड 5000 बीसी के आसपास। अब हम चले जाएं थोड़ा सा कैमूर हिली एरियाज में, तो सेनुवार जो है रोहतास डिस्ट्रिक्ट, कैमूर हिली एरियाज में ये सबसे इंपॉर्टेंट साइट है। इसके अलावा जो ताराडीह है, जो कि बोध गया मंदिर के पास में है, बोध गया टेंपल के पास में है, ये दूसरी इंपॉर्टेंट बेसिकली नियोलिथिक साइट है दोस्तों। इसी तरीके से चिरांद के पास में जो रिवर्स हैं या रिवराइन साइट्स हैं, उनको बेसिकली हम इंक्लूड कर सकते हैं नॉर्थ ईस्टर्न। तो जम्मू एंड कश्मीर हमारा हो गया नॉर्थ वेस्टर्न ग्रुप के अंदर, और हमारा चिरांद, इलाहाबाद, मिर्जापुर, ये गारो हिल्स, ये हमारा सारा हो गया नॉर्थ ईस्टर्न ग्रुप के अंदर इंक्लूडेड दोस्तों। जो रिवराइन ट्रैक्ट्स हैं, मतलब जहां पे नदी के किनारे हैं, जैसा हमने कहा चिरांद में बोन टूल्स ज्यादा मिले हैं और स्टोन टूल्स कम मिले हैं। ये बाकी अगर आप देखें बलूचिस्तान देख लें या बुर्जुआम देख लें, तो वहां स्टोन टूल्स ज्यादा मिले हैं, बोन टूल्स कम मिले हैं। तो जैसे जैसे रेनफॉल बढ़ रहा है 100 सेंटीमीटर एंड अबव, तो वहां पे स्टोन टूल्स हमें कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं और बोन टूल्स का अपटेक ज्यादा दिखाई देने लग गया। तो बात होगी नॉर्थ वेस्टर्न ग्रुप की, बात होगी नॉर्थ ईस्टर्न ग्रुप की। अब बात हो जाए जो हमारा लास्ट ग्रुप है, थर्ड ग्रुप है, जो कि हमारा सदर्न ग्रुप है या south Indian groups. So Neolithic people south India में पर्टिकुलरली हमें एविडेंसेस मिले हैं जो गोदावरी रिवर है, गोदावरी रिवर आंध्र प्रदेश में फ्लो करती है। गोदावरी रिवर के आसपास हमें बहुत सारे नियोलिथिक सेटलमेंट्स मिले हैं। जनरली जो नियोलिथिक पीपल थे, ये जो ग्रेनाइट हिल्स हुआ करते थे या प्लेटोज हुआ करते थे, बैंक्स मतलब नदी के किनारों के आसपास, यहां रहना ज्यादा प्रेफर करते थे। हो सकता है हिल्स पे इसलिए रहते हो कि अगर फ्लड आए, बाढ़ आए, उससे प्रोटेक्ट हो सके, प्लेटो भी एक अपर एरिया रहेगा, उससे थोड़ा सा ऊपर रह सकें। और इन्होंने स्टोन एक्सेस का यूज किया और स्टोन एक्सेस के अलावा एक बड़ा पिक्यूलियर टाइप का इन्होंने टूल यूज करना शुरू किया, जो है काइंड ऑफ स्टोन ब्लेड्स, मतलब स्टोन की पतली पतली ब्लेड्स जिनको यूज करते थे ये एग्रीकल्चर के लिए और डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स के लिए। अब अगर हम बात कर लें कि साउथ इंडिया में क्या कैटल डोमेस्टिकेट हुआ करते थे, तो बहुत सारे हमको बेसिकली फायर बेक्ड फिगरीन्स मिले हैं। मतलब ऐसे बहुत सारे हमको छोटे छोटे टॉयज टाइप के फिगरीन्स मिले हैं जिसको बेसिकली आग में पकाकर फायर बेक करके, जिसमें कैटल्स के, शीप्स के, गोट्स के शेप्स देखने को मिले हैं। तो क्लियरली चाहे नॉर्थ इंडिया हो, चाहे नॉर्थ वेस्टर्न ग्रुप हो, चाहे नॉर्थ ईस्टर्न ग्रुप हो, चाहे साउथ इंडियन ग्रुप हो, सभी में डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल बेसिकली काफी डोमिनेंट था। अब इसके अलावा स्टोन क्विंस मिले हैं, जो चक्कियां होती हैं जिनसे बेसिकली आप आटा पीसते थे पुराने जमाने में, तो स्टोन क्वेंस मिले हैं ताकि जो कॉर्न मतलब मक्का जो प्रोड्यूस करते थे उसको स्टो उसको ग्राइंड करके उसको अपने कंजम्पशन के लिए यूज कर सकें। तो बहुत क्लियरली Domestication of animal and production of cereals South India में भी उतने ही प्रोमिनेंट थे जितने चाहे नॉर्थ वेस्टर्न ग्रुप में देख लें, जितने आप चाहे नॉर्थ ईस्टर्न ग्रुप में देख लें। उसके अलावा अगर आप कहें सर साउथ इंडिया का मेजर सेटलमेंट बताइए कि कहां पे सबसे ज्यादा सेटलमेंट मिले हैं। नॉर्थ वेस्टर्न की हमने बात की बुर्जोम में, नॉर्थ ईस्टर्न की बात की हमने चिरांद, इलाहाबाद, मिर्जापुर एरिया में। साउथ इंडिया में उस तरीके से सबसे ज्यादा 850 सेटलमेंट्स मिले हैं हमें आंध्रा, कर्नाटक एंड तमिलनाडु में स्प्रेड आउट होते हुए। और उनका मेन रीजन देखा गया है कि ऐसे एरियाज में हमें ज्यादा मिले हैं जहां पर स्टोन अवेलेबिलिटी इजी हो, मतलब पत्थर आसान से, आसानी से मिल जाए, क्योंकि उसी से उनको एक्सेस, अपना एक्स बनाना है, उसी से कट करना है, कल्टीवेशन करना है, जिसको डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल में यूज करना है, and that becomes a cycle. अगर साउथ इंडिया की कुछ आप इंपॉर्टेंट नियोलिथिक साइट्स के बारे में बात कर लें या ऐसी साइट्स जहां पे नियोलिथिक लेयर्स हमें बेसिकली मिली हैं, तो वो हैं मस्की, ब्रह्मगिरी, हलूर, कोडेकाल, संगकल्लू और बहुत ही फेमस पिकलीहाल, टकलकोटा, कर्नाटक में ये सारी साइट्स मिली हैं। और तमिलनाडु में जो बहुत फेमस साइट है नियोलिथिक साइट, वो है पयमपल्ली। उटनूर एक बहुत इंपॉर्टेंट नियोलिथिक साइट है आंध्र प्रदेश या एपी में। जो नियोलिथिक फेज है पूरे साउथ इंडिया का, वो ऐसा लगता है कि थोड़ा सा let start होके लगभग 2500 बीसी से 1000 बीसी तक नियोलिथिक फेज ने साउथ इंडिया में अपना पैर जमाए रखा, अपना एक्सपेंस जमाए रखा। जो नियोलिथिक सेटलर्स हैं, पिकलीहाल, पिकलीहाल कौन से स्टेट में है? कर्नाटक। पिकलीहाल में जो बेसिकली सेटलर्स हैं, ऐसा लगता है कि वो कैटल हर्डर्स हैं, मतलब कि डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल, जानवरों को पालने वाले लोग थे। अगेन किस टाइप के कैटल्स पाले जाते थे या किस टाइप के एनिमल्स पाले जाते थे? कैटल्स, शीप एंड गोट्स। और ऐसा भी लगता है कि हो सकता है कुछ एरियाज जहां पे सीजनल कैंप्स लगते हों, मतलब अपना कल्टीवेशन किया, कुछ महीने एक जगह रहे, फिर वहां से मूव हो गए, फिर एक जगह रहे, फिर कुछ मूव हो गए। इस तरह की एक्टिविटी सपोर्ट वहां पे होती हुई दिखाई देती है कि जहां पे एक जगह ये रहे होंगे वहां पे हमको बेसिकली काउ पेंस देखने को मिले हैं। काफी लार्ज क्वांटिटीज में डंग भी अक्यूमुलेट होता हुआ दिखाई दिया है। तो मतलब एक जगह कैंप किया, वहां अपना काम हुआ, उसको सेट अ फायर, आग लगा दिया, दूसरी कैंपिंग साइट को क्लियर किया, वहां कैंप किया, यूज किया, आग लगा दिया, तीसरे कैंपिंग साइट को मूव किया। और इसको सपोर्ट करने के लिए वहां पे डंग पैंस मिले हैं, वहां पे हमको ऐश भी, बेसिकली ऐश माउंट्स भी हैबिटेशन साइट्स के पास पिकली हाल में काफी लार्ज क्वांटिटीज में मिली हैं। दोस्तों अगेन फिर से एक बार क्विक रिकैप हो जाए फार्मिंग एंड सीरियल्स का कि नियोलिथिक सेटलर्स थे, सबसे पुरानी फार्मिंग कम्युनिटीज थी। They were the first people who would have adopted agriculture, farming and domestication of animals. और किस टूल से बेसिकली ये ग्राउंड को, जमीन को तोड़ के और उससे डिग करके बेसिकली एग्रीकल्चर प्रोड्यूस अपनी बढ़ाते थे। ये यूज करते थे स्टार्टिंग में स्टोन टूल्स, और उसके बाद फिर ये क्या यूज करना शुरू किया, उसके बाद इन्होंने स्टोन टूल्स के साथ साथ बोन टूल्स को भी यूज करना शुरू किया, और स्टोन होज और डिगिंग स्टिक्स, और इन डिगिंग स्टिक्स के पास एक रिंग स्टोन, एक छोटा सा स्टोन या पत्थर जो लगभग हाफ ए किलोग्राम का था, ये हमेशा लगा रहता था, चिपका रहता था। तो आप एनर्जी से उसको डिग करेंगे तो एनर्जी आपकी एम्पलीफाई होके जमीन को डिग करना, खोदना आपके लिए थोड़ा सा आसान हो जाएगा। तो आप सोच सकते हैं कितने क्लेवर रहे होंगे उस वक्त के लोग कि जो अवेलेबल लिमिटेड रिसोर्सेज थे उनको किस तरीके से अपने एडवांटेज में यूज किया जाए। पॉलिश स्टोन टूल्स इन्होंने यूज किए और पॉलिश स्टोन टूल्स के साथ माइक्रोलिथ ब्लेड्स भी इन्होंने यूज की। एक क्विक माइंड ट्विस्टर, बुर्जुआम में क्या माइक्रोलिथ्स हमें मिले? नहीं। और ऐसी कौन सी साइट है जहां पर डॉग्स को उनके मास्टर्स के साथ बरी किया जाता था? बुर्जुआम। बुर्जुआम कहां है? श्रीनगर के पास, नॉर्थ वेस्टर्न ग्रुप में। सबसे ज्यादा बोन टूल्स कहां मिले? चिरांद या नॉर्थ ईस्टर्न ग्रुप में। और किसके बने होते थे? एंटलर्स या हिरन के सींगों के। कई जगह साउथ इंडिया या कई जगह नॉर्थ इंडिया में जिस तरह के हमको हाउसेस मिले हैं वो या तो सर्कुलर हैं या फिर रेक्टेंगुलर टाइप के हैं, चौकोर टाइप के हैं, रेक्टेंगुलर टाइप के हैं, और ये ज्यादातर मड के बने हैं या जो लाल मिट्टी होती है, रीड होती है, उसके बेसिकली बने हुए हैं। तो ऐसा लगता है, ये, ये मानना इंटरप्रिटेशन है कि जहां हमको सर्कुलर हाउसेस, गोल हाउसेस हमको देखने को मिले, ऐसा लगता है कि यहां के लोग हो सकता है प्रॉपर्टी कॉमन में शेयर करते होंगे। राउंड हाउसेस हैं, ड्वेलिंग्स हाउसेस हैं, कॉमन प्रॉपर्टी शेयर करते होंगे, दिन में अपना काम करते होंगे सब एक साथ मिलके, शाम को आते होंगे, अपना जो भी हंटिंग है, फिशिंग है, एग्रीकल्चर है, डोमेस्टिकेशन है, उसको कैरी आउट करते होंगे। और इस तरीके से जब, क्योंकि आपने स्टोन टूल्स, बोन टूल से स्टार्ट किया प्रोड्यूस करना एक्स्ट्रा एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर से डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, इस डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल से और ज्यादा एग्रीकल्चर, फिर उसको आपने स्टोर करना शुरू किया, ग्रेनरीज बनाई, इनको ट्रांसपोर्ट और इजीली आप इधर से उधर ले जा सके उसके लिए आपने पॉटरी बनाना शुरू किया। और पॉटरी बनाने के अलावा जब ये सारी चीजें हो गई और ज्यादा आपने प्रोडक्शन शुरू किया तो आपने एक जगह सेटल्ड लाइफ जीना शुरू किया, आपने हाउसेस बनाना शुरू कर दिया, आपने ड्वेलिंग्स बनाना शुरू कर दिया और आपने फिर कॉमन प्रॉपर्टी के कॉन्सेप्ट पे मूव करना शुरू कर दिया। वरना पहले तो आप दिन में कमाते थे, खाते थे, शाम को सब खत्म, फिर अगले दिन मूव ऑन किया, फिर कमाना खाना, फिर खत्म। लेकिन अब excessive production, storage, houses, settled life और सेटल्ड लाइफ के साथ कॉमन प्रॉपर्टी। तो यही प्रोग्रेशन है सिविलाइजेशन का, यही प्रोग्रेशन है कल्चर का। और इसीलिए कहा जाता है कि ये नियोलिथिक पीपल ही थे, ये नियोलिथिक लोग ही थे जिन्होंने सेटल्ड लाइफ, रागी प्रोड्यूस करना, उसके साथ राइस प्रोड्यूस करना, उसके साथ वीट प्रोड्यूस करना, उसके साथ हॉर्स ग्राम प्रोड्यूस करना, उसके साथ बेसिकली बाले प्रोड्यूस करना, ये सब नियोलिथिक लोगों ने ही स्टार्ट किया। ऐसा लगता है कि जो नियोलिथिक पीपल है मेहरगढ़, मेहरगढ़ कहां पर है? सबसे पुरानी नियोलिथिक साइट हमारी बलूचिस्तान में 7000 BC, it's a province of Pakistan. सबसे ज्यादा एडवांस यहां के लोग दिखाई देते हैं, क्योंकि यहां के लोग वीट और बार्ले प्रोड्यूस तो करते ही थे, साथ ही साथ ये मड ब्रिक हाउसेस के थे। सिर्फ मड के नहीं, सिर्फ मिट्टी के बने नहीं, लेकिन मिट्टी की ईंटों के बने हुए घर में रहते थे। सबसे पुराना भी यहीं पे एविडेंस मिला है, तो ऐसा लगता है कि सबसे एडवांस्ड भी मेहरगढ़ बलूचिस्तान के लोग ही थे दोस्तों। अब बात हो जाए कि पॉटरी किस टाइप की थी। अब जाहिर सी बात है, जब आप एक्स्ट्रा प्रोड्यूस करेंगे तो आप पॉटरी बनाएंगे, जब आप पॉटरी बनाएंगे तो फिर आपको स्टोर करने के लिए ग्रेनरीज, खाने को पकाने के लिए पॉट्स, खाने को खाने के लिए पॉट्स, पानी पीने के लिए या ड्रिंकिंग के लिए पॉटरी। तो पॉटरी भी पहली बार, मतलब कल्टीवेशन, एग्रीकल्चर, उसके साथ डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल के साथ साथ पॉटरी भी पहली बार रफली 4500 बीसी के आसपास नियोलिथिक कल्चर में ही हमको देखने को मिली। और शुरुआती दौर में हमको हैंडमेड पॉटरी मिली, मतलब हाथ से बनाई हुई पॉटरी मिली। और लेटर नियोलिथिक लोग थे, पीपल थे, उन्होंने पॉटर्स व्हील को यूज करना शुरू किया या फुट व्हील्स को बेसिकली यूज करना शुरू किया। और इसके एविडेंस हमको मिले हैं basically Balochistan from western Asia. अब किस टाइप की ये पॉटरी बनाते होंगे? तो जो नियोलिथिक पॉटरी है ये generally black burnished ware, grey ware and matte impressed ware, इन तीन टाइप की pottery, repeat, black burnish ware, grey ware and matte impressed ware. Neolithic cells हों, चाहे एक्सेस हों, चाहे चीजल्स हों, ये सारी चीजें हमको उड़ीसा और छोटा नागपुर प्लेटो हिल एरिया में भी देखने को मिली हैं। कुछ साइट्स हमें नियोलिथिक सेटलमेंट्स की एमपी में भी देखने को मिली हैं और उसके अलावा साउथ इंडिया की कौन सी इंपॉर्टेंट साइट्स हैं इसके बारे में तो हम दोस्तों डिटेल में चर्चा कर ही चुके हैं। अब आप बात करें कि ये तो सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हो गए नियोलिथिक एज के, लेकिन जो प्रोग्रेस हुई नियोलिथिक एज में उसके क्या एडवांटेजेस थे, क्या लिमिटेशंस थे, इसको मुझे लगता है नियोलिथिक एज के डिस्कशन को कंप्लीट करने के लिए इस पे भी थोड़ी सी चर्चा होना जरूरी है। तो जो पीरियड था नियोलिथिक एज का स्टार्ट वर्ल्ड वाइड 9000 बीसी में स्टार्ट हुई, तो 9000 बीसी से लेके 3000 बीसी इसमें रिमार्केबल टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस हमको दिखाई दी पूरे वेस्टर्न एशिया में। लोगों ने कल्टीवेशन स्टार्ट किया, वीविंग स्टार्ट किया, पॉट मेकिंग स्टार्ट किया, हाउस बिल्डिंग स्टार्ट किया, cattle raising, stock raising, animal husbandry start की, राइटिंग स्टार्ट की। इस तरीके से और भी बहुत सारी टेक्नोलॉजिकल एडवांटेजेस नियोलिथिक फेज में ही देखने को मिले हैं। और इसमें बार-बार डिस्कशन करना इसलिए जरूरी है कि ये सारी चीजें इंग्रेडिएंट्स हैं, मसाला है सिविलाइजेशन, कल्चर को जन्म देने के लिए, उसको सस्टेन करने के लिए, उसको फैलाने के लिए। ये सारी चीजें बाकी वर्ल्ड या वेस्टर्न एशिया में थोड़ा जल्दी शुरू हो गई। इंडिया में जैसा हमने देखा जो ओल्डेस्ट साइट है 7000 बीसी, साउथ इंडिया में लगभग 2500 बीसी, बुर्जवाम की साइट लगभग 2700 बीसी, जो हमारी नॉर्थ ईस्टर्न साइट्स है वो लगभग 2000 बीसी के आसपास। तो थोड़ा सा let start हुआ, but we also caught up with rest of the world. दोस्तों, जो नियोलिथिक पीपल का टूल पॉइंट ऑफ व्यू से जो, जो डिस्टिंग्विशिंग फीचर है वो है कि ये यूज करते थे स्टोन सेल्स, वो एज्ड भी हुआ करती थी और पॉइंटेड भी हुआ करती थी। ये जो सेल्स थी ये होज, प्लॉगशेयर्स खोदने के लिए डिगिंग स्टिक्स के रूप में काफी काम में आती थी, जो अपने आप में एक रेवोल्यूशनरी चेंज था when it comes to mode of subsistence. अब लोगों को हंटिंग, फिशिंग, गैदरिंग इन पे फुली डिपेंडेंट रहने की जरूरत नहीं थी। इनफैक्ट अब वो लोग एक्स्ट्रा फूड प्रोड्यूस कर सकते थे, कैटल्स डोमेस्टिकेट कर सकते थे, एनिमल हस्बेंड्री का सहारा ले सकते थे। तो जो पुराने मोड्स ऑफ सबसिस्टेंस थे कि आप जाएंगे, शिकार करेंगे, हंट करेंगे तभी आपका पेट भर पाएगा, अगर आप शिकार नहीं कर पाए तो आप भूखे रह जाएंगे, वो स्टेज अब खत्म हो गई।
ये एक मेजर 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 माइलस्टोन है दोस्तों when it comes to technology, when it comes to development of culture, when it comes to start of civilizational value. Similarly घर बनाना शुरू कर दिया, चाहे वो मड का हो या जैसे बलूचिस्तान मेहरगढ़ में हमने देखा है वो मड ब्रिक्स का हो दोस्तों। स्टोन एज लोगों की कुछ लिमिटेशंस भी थी। स्टोन एज के लोग शुरुआत से लेके नियोलिथिक मैं कहूंगा, क्योंकि नियोलिथिक न्यू स्टोन एज है, पिछले लेक्चर में हमने ओल्ड स्टोन एज को डिस्कस किया कि ये सेटलमेंट्स हमें वहीं मिले हैं जहां पे उनके जो टूल्स थे, क्योंकि स्टोन से बनाए जाते थे, स्टोन्स इजीली मिल सके। अगर मैं आपसे पूछूं सबसे ज्यादा सबसे इजीली स्टोन या स्टोन्स किस एरिया में मिलेंगे? ऑब्वियसली माउंटेन्स के पास, ऑब्वियसली पहाड़ों में, ऑब्वियसली हिली एरियाज में। तो ज्यादातर सेटलमेंट्स जो स्टोन एज के सेटलमेंट्स हैं ये हमें मिले हिली एरियाज में। अगर प्लेन्स हैं तो वहां ज्यादा सेटलमेंट्स नहीं मिले, अगर हिली एरियाज नहीं है, रिवर बैंक्स हैं, तो वहां भी बहुत ज्यादा सेटलमेंट्स हमें देखने को नहीं मिले। ज्यादातर सेटलमेंट्स सिर्फ slopes of the hill, rock shelter या हिली रिवर वैलीज यहीं पे देखने को मिले हैं दोस्तों। साथ ही साथ ये कहना तो बड़ा अच्छा लगता है कि इन्होंने एग्रीकल्चर शुरुआत की, कल्टीवेशन शुरुआत की, लेकिन इनका ओवरऑल प्रोडक्शन अभी भी उस लेवल तक नहीं बढ़ा था जिससे लार्ज स्केल कल्चर या सिविलाइजेशनल डेवलपमेंट स्टार्ट हो सके दोस्तों। तो इससे पहले कि हम जो हमारे लेक्चर का फर्स्ट पार्ट है नियोलिथिक कल्चर उसको रैप अप करें, एक क्विक रिकैप हो जाए। तो नियोलिथिक एज कब स्टार्ट हुई western Asia, rest of the world में? 9000 बीसी। इंडिया में कब स्टार्ट हुई? 7000 बीसी। सबसे पुराना सेटलमेंट कहां मिला? बलूचिस्तान के मेहरगढ़, जो पाकिस्तान की एक प्रोविंस है। विंध्याज में हमको नियोलिथिक साइट्स कितनी पुरानी मिली? 5000 बीसी। पॉटर्स व्हील, या जिसको कहते हैं जिससे पॉटरी बनाते हैं, जो गोल गोल चक्के टाइप होता है, पॉटर्स व्हील मिला हमें 4500 बीसी। और कश्मीर में बुर्जुआ में सबसे पुराना नियोलिथिक सेटलमेंट्स कब मिले? 2700 बीसी। साउथ इंडिया में सबसे पुराने नियोलिथिक सेटलमेंट्स कब मिले? 2500 बीसी। चिरांद जो कि पटना, चंदौली, इलाहाबाद, मिर्जापुर के आसपास है, वहां के पिक्यूलर वैल्यू क्या है? बोन टूल्स। कितने पुराने? लगभग 2000 बीसी। और साउथ इंडिया में जो हमको लगता है कि नियोलिथिक सेटलमेंट्स कब से कब तक रहे होंगे, तो लगभग 2500 बीसी टू 1000 बीसी। तो दोस्तों ये हमारा फर्स्ट पार्ट रहा नियोलिथिक कल्चर का। अब हम मूव करेंगे, इससे पहले कि हम लेक्चर नंबर 9 में आपको Harappan civilisation, Indus valley civilisation के बारे में बहुत डिटेल में बताएं, जरूरी होगा हमें ये नियोलिथिक एज और डेवलपमेंट ऑफ फर्स्ट सिविलाइजेशन के बीच का जो फेज है द चालकोलिथिक कल्चर्स। तो आइए शुरू करते हैं द चालकोलिथिक कल्चर्स। तो सबसे पहले तो ये समझें कि चालकोलिथिक होता क्या है और चालकोलिथिक बाकी कल्चर से किस पर्टिकुलर एस्पेक्ट में डिफरेंट है। अगर आप नियोलिथिक पीरियड का एंड देखें तो उसमें जो एक इंपॉर्टेंट चीज निकलकर सामने आती है वो है मेटल्स का यूज। मतलब जैसे जैसे नियोलिथिक कल्चर या जैसे जैसे नियोलिथिक एज आगे बढ़ती गई और खत्म होने के कगार पे आई, उसी के साथ हम लोगों ने देखा कि नियोलिथिक एज में भी मेटल्स का यूज धीरे धीरे हमको दिखने लगा। तो चलिए एक क्वेश्चन हो जाए कि सबसे पहला मेटल कौन सा दिखाई दिया होगा हमें ह्यूमन सिविलाइजेशन या ह्यूमन एवोल्यूशन में, आयरन, कॉपर या कोई और? तो फर्स्ट मेटल जो हमें दिखाई दिया वो है कॉपर। और ये जो चालकोलिथिक कल्चर है ये बेसिकली दो इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स, कॉपर और स्टोन इंप्लीमेंट्स, इन दोनों के कॉम्बिनेशन को बेसिकली रिफ्लेक्ट करता है। ऐसा कल्चर जो हमें मेटल जैसे कि कॉपर और स्टोन दोनों के यूजेस को एक साथ दिखाता है, उसको कहते हैं चालकोलिथिक कल्चर। और चालकोलिथिक का अगर आप सच में मीनिंग भी देखें तो इसको कॉपर स्टोन फेज भी कहा जाता है दोस्तों। टेक्नोलॉजिकली अगर आप देखें तो chalcolithic stage actually pre Harappan phase है, मतलब हड़प्पन कल्चर डेवलप होने से पहले या पुराना बेसिकली चालकोलिथिक फेज माना जाता है। लेकिन अगर आप इंडिया की बात देख लें, मतलब इंडियन सबकॉन्टिनेंट की आप बात देख लें, तो चालकोलिथिक कल्चर कई जगह हमें देखने को मिला है जब हड़प्पन एज, हड़प्पन कल्चर जो है वो कॉपर कल्चर है, आयरन कल्चर है, हड़प्पन एक्चुअली ब्रॉन्ज कल्चर है। तो हिसाब से तो पहले चालकोलिथिक कल्चर आना चाहिए, फिर हड़प्पन कल्चर आना चाहिए जो कि ब्रॉन्ज कल्चर है। लेकिन इंडियन सबकॉन्टिनेंट में थोड़ी सी पिक्यूलैरिटी हमको दिखाई देती है कि बहुत सारी ऐसी साइट्स मिली हैं जो कि हड़प्पन एज के बाद की चालकोलिथिक साइट्स हैं। तो ये एक इसमें दूसरा बड़ा पिक्यूलियर एलिमेंट निकलकर सामने आता है। तो ऐसा लगता है कि जो चालकोलिथिक साइट्स हैं कई सारी, जिनके बारे में डिटेल में आज हम बात करेंगे, वो हो सकता है कि later part of the mature Harappan culture या हड़प्पन कल्चर जब एंड होने की तरफ आया उसके साथ ओवरलैपिंग में कोएग्जिस्ट करती होंगी दोस्तों। जो चालकोलिथिक पीपल थे क्या मोस्टली यूज करते थे? जैसा हमने कहा स्टोन और स्टोन के साथ कॉपर ऑब्जेक्ट्स या तांबे के ऑब्जेक्ट्स। कई बार, बहुत कम हालांकि, वो लोग लो ग्रेड ब्रोंज और थोड़ा बहुत आयरन या लोहा भी यूज करते हुए देखे गए हैं। लेकिन चालकोलिथिक का मतलब है copper stone culture, copper and stone के कॉम्बिनेशन या अलग-अलग कल्चर। अगर हम चालकोलिथिक की रूरल वर्सेस अर्बन कैटेगराइजेशन करें तो चालकोलिथिक जो कम्युनिटीज थी वो किसमें फॉल करेंगी? Rural, urban, semi urban. Chalcolithic culture या communities probably primarily rural communities हुआ करती थी और बड़े वाइड एरिया में बेसिकली फैली हुई थी। और जैसा हमने पहले देखा कि जो रूरल कम्युनिटीज हैं, जो स्टोन पे डिपेंडेंट हैं, ऐसी कम्युनिटीज जनरली पहाड़ी, हिली एरियाज या फिर रिवर्स के किनारे ज्यादातर हमको देखने को मिली हैं। अब इसको आप कंपेयर करिए हड़प्पन कल्चर से, जो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिटेल में कवर करेंगे। हड़प्पन कल्चर, जैसे चालकोलिथिक में कॉपर मेटल यूज होता है, हड़प्पन कल्चर में ब्रॉन्ज यूज होता है। जैसे चालकोलिथिक रूरल कम्युनिटीज हैं, हड़प्पन कल्चर को अर्बनाइज्ड या अर्बनाइजेशन की तरफ बेसिकली एक मेजर स्टेप देखा गया है। और जैसे चालकोलिथिक, क्योंकि उनको स्टोन बेसिकली अबेंडेंस में चाहिए, भारी मात्रा में उनको चाहिए अपने टूल्स, वेपन्स एटसेट्रा एटसेट्रा के लिए, तो इस वजह से वो हिल्स और रिवर बैंक से आगे बढ़ नहीं पाए। वहीं Harappan cultures urbanisation, bronze uses के साथ साथ प्लेन्स में भी सेटल होना उन्होंने शुरू कर दिया। और इस वजह से जो majority of the Harappan culture है वो हमें flood plains in the Indus valley में ही मिलता है। अब शुरुआत करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चालकोलिथिक साइट से दोस्तों। अगर हम इंडिया में देखें तो चालकोलिथिक फेज है बेसिकली हमें मिलता है साउथ ईस्टर्न राजस्थान में, हमें मिलता है वेस्टर्न पार्ट ऑफ एमपी में, हमें मिलता है वेस्टर्न महाराष्ट्र में, हमें मिलता है सदर्न एंड ईस्टर्न इंडिया में भी। अब एक एक करके लेते हैं। सबसे पहले साउथ ईस्टर्न राजस्थान। तो साउथ ईस्टर्न राजस्थान में जो दो इंपॉर्टेंट साइट्स हैं चालकोलिथिक कल्चर की, पहली आहर, दूसरी गिलुंड। ये दोनों साइट्स काफी मेजरली एक्सकेवेट की जा चुकी हैं। दोनों ही साइट्स आहर और गिलुंड बेसिकली बनास रिवर है उसका जो ड्राई जोन है वहीं पे देखने को मिली है। तो ये बात हो गई हमारी साउथ ईस्टर्न राजस्थान की। अब हम देखें, अगर हम वेस्टर्न एमपी या मालवा कल्चर देखना शुरू कर दें तो वहां पे जो दो इंपॉर्टेंट साइट्स हैं वो हैं कायथ एंड ईरान। दोनों साइट्स एक्सकेवेट की गई हैं और मेजर अमाउंट्स में हमको वहां पे चालकोलिथिक कल्चर के एलिमेंट्स मिले हैं दोस्तों।
मालवा वेयर जिसको कहा जाता है, उसका जो कैरेक्टरिस्टिक है बेसिकली, या मालवा चालकोलिथिक कल्चर है जो कि सेंट्रल इंडिया और वेस्टर्न इंडिया के कोफ्लुएंस पे है, इसको सबसे रिच चालकोलिथिक सिरामिक्स की कैटेगरी, चाहे इसकी पॉटरी हो या बाकी कल्चरल एलिमेंट्स हो, जो कि वेस्टर्न इंडिया, सेंट्रल इंडिया के साथ साथ महाराष्ट्र तक एक्सटेंडेड दिखाई देते हैं, ऐसा मानना है हमारे हिस्टोरियंस का, आर्कियोलॉजिस्ट का। तो सबसे rich basically chalcolithic ceramics, pottery, other cultural elements हमें किस साइट पे मिले दोस्तों? मालवा चालकोलिथिक कल्चर। तो पहला हमने देखा साउथ ईस्टर्न राजस्थान, जिसमें दो इंपॉर्टेंट साइट्स आहर एंड गिलुंड। फिर हमने बेसिकली देखा western part of MP, central India, साथ ही कुछ पार्ट ऑफ महाराष्ट्र, जहां पे हमने देखा कायथ एंड ईरान या मालवा चालकोलिथिक कल्चर, जो कि सबसे रिच कल्चर माना जाता है। लेकिन सबसे एक्सटेंसिव एक्सकेवेशन या सबसे ज्यादा खुदाई कहां पर हुई आर्कियोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वो हुई दोस्तों वेस्टर्न महाराष्ट्र। वेस्टर्न महाराष्ट्र में कई सारी साइट्स, कई सारी चालकोलिथिक साइट्स हमको देखने को मिली हैं, चाहे वो जॉर्वे हो, चाहे वो निवासा हो, चाहे वो दैमाबाद हो जो अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट में है, चाहे वो चंदौली हो, चंदौली यूपी का चंदौली नहीं जहां भी मैं पोस्टेड हूं, लेकिन चंदौली ऑफ महाराष्ट्र, चाहे वो सोनगांव हो, चाहे वो इनमगांव हो जो कि बेसिकली पुणे डिस्ट्रिक्ट में अब पड़ता है। उसके अलावा प्रकाश और नासिक, ये दो साइट्स भी एक्सकेवेट की गई हैं और चालकोलिथिक एलिमेंट्स काफी अबंडेंस में हमको मिले हैं दोस्तों। अगर जॉर्वे कल्चर की बात देख लें कि जॉर्वे कल्चर आखिर है क्या, जॉर्वे कल्चर नेम किया गया है एक साइट जॉर्वे, जो बेसिकली हमें मिलती है प्रवरा रिवर के लेफ्ट बैंक में। अब Pravara river basically Godavari river की एक ट्रिब्यूटरी है जो कि अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट है महाराष्ट्र का, वहां से फ्लो करती है दोस्तों। जॉर्वे कल्चर एक बड़ा पिक्यूलियर कल्चर है और इसकी ज्यादातर जो एलिमेंट्स हमें मिलती हैं काफी हद तक जो मालवा कल्चर हमने देखा था, जो basically western MP, central India, साथ ही साथ महाराष्ट्र के कोफ्लुएंस पे हमको देखने को मिलता है, सबसे रिच कल्चर माना जाता है चालकोलिथिक पॉइंट ऑफ व्यू से, उससे बहुत सारे एलिमेंट्स जॉर्वे कल्चर बोरो करता है। इसके अलावा इसमें जो पिक्यूलियर बात है, जो चालकोलिथिक कल्चर से ये डिफरेंट हो जाता है थोड़ा सा, वो ये है कि जॉर्वे कल्चर चालकोलिथिक कल्चर के साथ साथ मालवा एलिमेंट्स लेने के साथ साथ इसमें कई एलिमेंट्स हमें इससे पुराने नियोलिथिक कल्चर के भी देखने को मिलते हैं, particularly Neolithic culture of the south. तो जॉर्वे कल्चर एक मिक्स हम कह सकते हैं Chalcolithic culture of Malwa and Neolithic culture of South India.
या सदर्न इंडियन सब कॉन्टिनेंट। अब ये कब से कब एग्जिस्ट करता है? तो जॉर्वे कल्चर 1400 टू 700 बीसी तक लगातार कोएग्जिस्ट करता हुआ दिखाई दिया है। एरिया पॉइंट ऑफ व्यू से ये बेसिकली जो आज का महाराष्ट्र है, मॉडर्न महाराष्ट्र है, कुछ साइट्स अगर हम इसमें से हटा दें जैसे कि पार्ट्स ऑफ विदर्भ या फिर कोंकण का कोस्टल रीजन, उसके अलावा ऑलमोस्ट पूरे मॉडर्न महाराष्ट्र को बेसिकली जॉर्वे कल्चर कवर करता है। अगर urbanisation versus rural communities point of view से देखें तो जॉर्वे कल्चर रूरल माना जाता है। बहुत सारे इसके सेटलमेंट्स, चाहे वो दाइमाबाद के हों, इनम गांव के हों, लगभग लगभग जैसे जैसे एंड नजदीक आता गया रूरल से बेसिकली अर्बन कम्युनिटीज की तरफ उनका प्रोग्रेशन साफ दिखाई देने लगता है। ये जितनी भी साइट्स हैं जॉर्वे कल्चर की, ये सारी के सारी, ऑलमोस्ट सारी की सारी सेमी एरिड, मतलब थोड़ी सी जहां बारिश कम होती है और जहां पे ब्राउन ब्लैक सॉइल का एग्जिस्टेंस है, उस जगह जहां पर बेर और बबूल टाइप की वेजिटेशन, ऐसे ट्रीज मिलते हैं जो कम बारिश के मौसम में बेसिकली उगते हैं, या फिर ऐसे एरियाज जो रिवराइन ट्रैक्ट्स, मतलब जहां पे से रिवर्स बेसिकली पास ऑन होती हैं, ऐसी जगह हमें जॉर्वे कल्चर काफी अबेंडेंस में देखने को मिला है दोस्तों। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट साइट जो कि नर्मदा रिवर, नर्मदा पे हमको देखने को मिली है, उसका नाम है नवदटोली। नवदटोली बेसिकली हमें रिवर नर्मदा के बैंक पर देखने को मिली है। ज्यादातर जो जॉर्वे कल्चर की साइट्स हैं, जैसा हमने कहा कि बड़ा पिक्यूलर कॉम्बिनेशन है chalcolithic cultures plus neolithic cultures of the south, तो ज्यादातर साइट्स में हमको नियोलिथिक साइट्स जो है साउथ इंडिया की, उनका मिक्सचर मिलता है, इंट्रूजन मिलता है। कई सारी चालकोलिथिक साइट्स जो कि हमको कहां मिली हैं, विंध्यन रीजन में, जहां पे हमको नियोलिथिक साइट्स भी मिली, जहां पे हमको पेलियोलिथिक साइट्स भी मिली। पर्टिकुलरली जो इलाहाबाद डिस्ट्रिक्ट है यूपी का, जो मेरे यहां से लगभग 3-4 घंटे का रास्ता है, इलाहाबाद डिस्ट्रिक्ट या फिर मिर्जापुर ट्रैक्ट के आसपास हमको बहुत सारी विंध्यन रीजन में चालकोलिथिक साइट्स मिली हैं। उसी तरीके से अगर हम थोड़ा सा ईस्ट की तरफ चले जाएं तो जैसा हमने नियोलिथिक कल्चर्स में देखा कि जो बेसिकली ईस्टर्न इंडिया की बहुत इंपॉर्टेंट साइट है वो है चिरांद। चिरांद हमने देखा था कि पटना के सिर्फ 40 किलोमीटर दूर है, जो बिहार में बेसिकली पड़ता है और रिवर गंगेज के कॉन्फ्लुएंस पे है। उसी तरीके से पांडु, राजर देवी बुर्दवान डिस्ट्रिक्ट में, उसके बाद Mahishadal Birbhum district of West Bengal में। कुछ एडिशनल साइट्स जिनका आप क्विकली नाम देख लें तो सेनार, सोनपुर, ताराडी बिहार में, कैराडी और नरहान इन ईस्टर्न यूपी, ये भी इंपॉर्टेंट चालकोलिथिक साइट्स हैं।
अब अगर आप पूछे मुझसे, सर आपने नियोलिथिक साइट्स के बारे में तो उनके टूल्स कैसे थे, वेपन्स कैसे थे, बोन्स के थे, स्टोन्स के थे, एंटलर्स के थे, उसके बारे में बताया। चालकोलिथिक लोग अपने टूल्स के तौर पे, अपने वेपन्स के तौर पे क्या यूज करते होंगे? तो जैसा हमने कहा कि चालकोलिथिक जो पीपल थे वो प्राइमरीली दो एलिमेंट्स पे डिपेंडेंट थे। चालकोलिथिक का मतलब ही कॉपर एंड स्टोन है। तो जाहिर सी बात है कि चालकोलिथिक जो लोग थे ये small tools, tiny tools use करते थे, वेपन्स टाइनी वेपन्स यूज करते थे। किसके बने होते थे? स्टोन के बने होते थे। और कई बार इसमें स्टोन की ब्लेड्स, ब्लेडलेट्स, एकदम शार्प एज, इनको भी basically chalcolithic people, chalcolithic culture के लोग बहुत अबेंडेंस में यूज करते थे। अगर हम कुछ साइट्स देख लें, खासतौर से साउथ इंडियन साइट्स, तो साउथ इंडियन साइट में जो स्टोन ब्लेड इंडस्ट्री है वो हमें बहुत ज्यादा देखने को मिली है। तो ऐसा नहीं कि पहले जो हम स्टोन एक्सेस देखते थे पुराने कल्चर्स में वो चालकोलिथिक एज में पूरी तरह बैन हो गई, लेकिन एक्सेस का थोड़ा सा वॉल्यूम कम हो गया और हम वॉल्यूम ज्यादा देखते हैं टाइनी टूल्स का, ब्लेड्स का, ब्लेडलेट्स का। Basically stone blade industry mark करती है chalcolithic industry in the Indian subcontinent. अब जैसा हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया, क्योंकि इनकी बेसिकली डिपेंडेंस बहुत हाई थी अवेलेबिलिटी ऑफ स्टोन्स को लेके कि पत्थर अगर नहीं मिलेगा तो हम टूल्स नहीं बना पाएंगे, वेपन्स नहीं बना पाएंगे, एग्रीकल्चर नहीं कर पाएंगे, एनिमल हस्बेंड्री नहीं कर पाएंगे, हंटिंग नहीं कर पाएंगे। तो इस वजह से ज्यादातर साइट्स हमें मिली हैं हिल्स या रिवराइन ट्रैक्ट्स के आसपास ही, ताकि अबेंडेंस में उनको जैसा स्टोन चाहिए, जिस क्वांटिटी में स्टोन चाहिए, इजीली अवेलेबल हो सके। कुछ सेटलमेंट्स जो हैं चालकोलिथिक के, वहां पर हमको कुछ कॉपर ऑब्जेक्ट्स भी मिले हैं और बड़ी दो इंटरेस्टिंग साइट्स जहां पे हमको लार्ज अमाउंट्स में कॉपर एलिमेंट्स मिले हैं वो है नॉर्थ ईस्टर्न राजस्थान के आहर एंड गिलुंड। ये बेसिकली बनास वैली जो राजस्थान की है, ड्राई जोन्स में सिचुएटेड है और इन दोनों जगह हमको कुछ कॉपर एलिमेंट्स भी देखने को मिले हैं। आहर की अगर हम बात कर लें तो कंटेम्प्रेरी चालकोलिथिक फार्मिंग कल्चर्स जो हुआ करते थे उसके बजाय आहर कल्चर में ना ही तो माइक्रोलिथिक टूल्स देखे गए हैं, ना ही स्टोन एक्सेस देखी गई हैं, ना ही ब्लेड्स देखी गई हैं। ये बड़ी पिक्यूलियर चीज है आहर साइट की। बहुत सारी चीजें जैसे फ्लैट एक्सेस, जैसे बैंगल्स, शीट्स, ज्यादातर चीजें बनी हुई हैं कॉपर की। ये हमको बेसिकली देखने को मिली है आहर इन राजस्थान। अब जाहिर सी बात, अगर कोई कॉपर यूज कर रहा है इतनी अबेंडेंस में तो इसका मतलब वहां पे लोकली कॉपर कहीं ना कहीं लार्ज क्वांटिटीज में अवेलेबल होगा।
जो अहर के लोग थे, ये भी समझ में आता है कि वो शुरुआत से ही स्मेल्टिंग और मेटलर्जी में बहुत एक्सपर्ट हुआ करते होंगे। अगर अहर का आप नाम पहले देखें तो अहर का सच पुराना नाम बेसिकली बोला जाता है तांबावती। तांबा का मतलब इंग्लिश में कॉपर, तो अहर का मतलब ही तांबावती है, मतलब कॉपर वहां लार्ज क्वांटिटीज में मिला करता था। A place that has copper. और अहर का कल्चर बेसिकली 2100 बीसी से लेके 1500 बीसी तक फ्लरिश करता रहा। वहीं गिलुंड अगर हम देखें तो गिलुंड बेसिकली जो कि राजस्थान में दूसरी इंपॉर्टेंट चालकोलिथिक साइट है, इसको रीजनल सेंटर माना जाता है। अहर में कॉपर हमें काफी मिला, वहीं गिलुंड में कॉपर हमें इतना नहीं मिला। सिर्फ ट्रेसेस उसके बेसिकली या फ्रेगमेंट्स कॉपर के हमको गिलुंड साइट पे मिले। तो जब कॉपर नहीं मिला तो इसका जाहिर सी बात है कि वो स्टोन पे ज्यादा डिपेंडेंट थे, और स्टोन पे डिपेंडेंट थे तो जो स्टोन ब्लेड इंडस्ट्री जो कि चालकोलिथिक फेज को सिग्निफाई करती है, वो गिलुंड साइट पे हमको बहुत अबेंडेंस में देखने को मिली। फ्लैट रेक्टेंगुलर कॉपर एक्सेस ये हमको जॉर्वे कल्चर जो कि चंदौली है वहां पर भी काफी मात्रा में देखने को मिली है। दोस्तों, जो चालकोलिथिक फेज के लोग थे, जब पॉटरी की उनकी बात करें तो इनकी जो पिक्यूलियर पॉटरी थी चालकोलिथिक फेज के लोगों की, क्या नाम होगा उसका? उसका नाम था black and red pottery. Black and red pottery. और ये रफली 2000 बीसी से बेसिकली काफी अबेंडेंस में देखने को मिली है। और ये जो पॉटर्स व्हील होता है उसके ऊपर बेसिकली बनाई जाती थी। पॉटर्स व्हील पे बनाने के साथ इसकी जो बड़ी पिक्यूलियर फीचर थी पॉटरी की, इसको पेंट किया जाता था, और इसको पेंट किया जाता था white linear designs, white lines के डिफरेंट डिफरेंट फिगर्स से। तो अगर आप ब्लैक एंड रेड पॉटरी देखें जिसमें व्हाइट आप लीनियर डिजाइंस देखें तो आप समझ जाएंगे कि ये चालकोलिथिक फेज को सिग्निफाई करता है दोस्तों। अब ये ऐसा नहीं कि सिर्फ राजस्थान के लिए सच हो या एमपी के लिए सच हो, ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, चाहे आप राजस्थान चले जाएं, एमपी चले जाएं, महाराष्ट्र चले जाएं, बिहार चले जाएं, वेस्ट बंगाल चले जाएं, सभी जगह जो हमको पॉटरी मिली है उसमें सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स देखने को मिले हैं। उसके अलावा जो महाराष्ट्र, एमपी, बिहार, यहां पे जो रहने वाले चालकोलिथिक लोग थे, ये चैनल स्पाउटेड पॉट्स या डिशेज ऑन स्टैंड या बाउल्स ऑन स्टैंड की पिक्यूलियर पॉटरी भी बनाया करते थे। महाराष्ट्र, एमपी, बिहार।
अब यह भी एक जाहिर सी बात है कि इतना बड़ा कल्चर है जो चाहे वेस्टर्न राजस्थान हो, चाहे सेंट्रल इंडिया हो, वेस्टर्न एमपी हो, चाहे हमारा नॉर्थ ईस्ट हो, महाराष्ट्र हो, सब जगह इसका एक्सपांस था। तो थोड़ा बहुत वेरिएशन, चाहे वो पॉटरी हो, चाहे वो टूल इंडस्ट्री हो, देखने को लगातार मिलती है दोस्तों। तो जैसा हमने कहा कि इसमें व्हाइट पेंटेड लीनियर डिजाइन्स बनाई जाती थी, कुछ साइट्स में हो सकता है कि आपको उस टाइप ऑफ पेंटिंग में कुछ वेरिएशन देखने को मिले दोस्तों। तो हमने बात कर ली टूल्स की, हमने बात कर ली पॉटरी की, अब हम बात कर लें कि वो अपने सस्टेनेंस के लिए क्या करते थे, जिंदा कैसे रहते थे। तो चालकोलिथिक एज, चाहे वो साउथ ईस्टर्न राजस्थान हो, चाहे वो वेस्टर्न एमपी हो, चाहे वो वेस्टर्न महाराष्ट्र हो, या उसके अलावा बिहार हो, वेस्ट बंगाल हो, सभी जगह चालकोलिथिक एज के लोग, जो नियोलिथिक में स्टार्ट हुआ था डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, मतलब जानवरों को रखना और उनके थ्रू एनिमल हस्बेंड्री को प्रमोट करना, उसके साथ साथ एग्रीकल्चर को लार्ज स्केल पे करना, ये दोनों practices, large scale agriculture and animal husbandry, दोनों नियोलिथिक कल्चर से लगातार डेवलप होती हुई चालकोलिथिक कल्चर्स में देखने को मिली हैं। और कौन-कौन से ऐसे एनिमल्स होंगे जिनको ये डोमेस्टिकेट करते होंगे? Same cows, sheep, goats, pigs, buffaloes and hunted deer. Camel के बारे में आपका क्या कहना है? जब भी साउथ ईस्टर्न राजस्थान की आप बात कर रहे हैं तो कैमल्स का तो मिलना जाहिर सी बात है ही। How about horses, घोड़े? लेकिन घोड़े हमको या हॉर्सेस हमको देखने को चालकोलिथिक कल्चर में नहीं मिले हैं। कई सारे हमको ऐसे रिमेन्स मिले हैं जो हो सकता है हॉर्स के हों, डोंकी के हों, वाइल्ड एस के हों, लेकिन ऐसा हमको अभी तक कोई एविडेंस नहीं मिला है जो 100% तरीके से कंफर्म कर सके कि चालकोलिथिक एज के लोग हॉर्सेस से एक्वेंटेड थे या उनकी जानकारी या उनका डोमेस्टिकेशन उनके द्वारा किया जाता था। अच्छा, किस तरह का खाना ये उगाते होंगे, किस तरह का एग्रीकल्चर ये करते होंगे? तो chalcolithic culture wheat and rice, और व्हीट एंड राइस के साथ जो हमने नियोलिथिक कल्चर्स में भी देखा, एक नई टाइप की क्रॉप। अगेन जब राजस्थान की बात हो जाएगी तो बिना बाजरे कहानी अधूरी रहती है दोस्तों। तो व्हीट, राइस एंड बाजरा, उसके अलावा पल्सेस मतलब दाल भी इन्होंने प्रोड्यूस करना शुरू कर दिया था, जो हमें नियोलिथिक कल्चर्स में देखने को नहीं मिला था। पल्सेस जैसे कि मसूर, जैसे कि ब्लैक ग्राम, जैसे कि ग्रीन ग्राम एंड जैसे कि ग्रास पी।
ये सारे कल्टीवेशन चैल्कोलिथिक कल्चर में हमको देखने को मिले हैं। नियोलिथिक कल्चर में हमको बाजरा नहीं दिखाई दिया था, नियोलिथिक कल्चर में हमको पल्सेस भी नहीं दिखाई दी थी। तो इसी तरीके से हम देख रहे हैं जैसे जैसे टेक्नोलॉजी अपग्रेड हो रहा है, एग्रीकल्चर बेसिकली प्रोग्रेस कर रहा है, domestication of animal basically progress कर रहा है, किस टाइप की आप प्रोड्यूस उगा रहे हैं वो भी डाइवर्सिफाई लगातार होती जा रही है। ये सारे फूड ग्रेन्स जो हमने बताए, चाहे वो पल्सेस हो, बाजरा हो, वीट हो, राइस हो, ये सारे हमको देखने को मिले हैं। जो नव्यटोली साइट है जो कि रिवर नर्मदा महाराष्ट्र से जब फ्लो करती है वहां देखने को मिली है। इस साइट के अलावा और ऐसी कोई साइट नहीं मिली जहां पे सारे के सारे हमको ये अनाज या सीरियल्स देखने को मिले हैं। जो नव्यटोली के लोग थे वो बेर और लिनसीड ये भी प्रोड्यूस किया करते थे। कॉटन के बारे में आप क्या कहेंगे? जब हम बात करें महाराष्ट्र की, हम बेसिकली बात करें black cotton soil of the Deccan की, तो कॉटन उगना तो जाहिर सी बात है। कॉटन के साथ राई, कॉटन के साथ बाजरा, कॉटन के साथ मिलेट्स, ये लोअर डेक्कन में प्रोड्यूस होना चालकोलिथिक कल्चर में शुरू हो गया था। तो आप देखिए नियोलिथिक कल्चर में वीट, राइस, बार्ले, अभी आप देखेंगे वीट, राइस, उसके साथ पल्सेस, उसके साथ कॉटन, उसके साथ बाजरा, उसके साथ मिलेट्स, उसके साथ राई, ये सारी चीजें चालकोलिथिक कल्चर में प्रोड्यूस होना शुरू हो गई थी। अब थोड़ा सा ईस्ट में अगर हम चले जाएं तो ईस्टर्न इंडिया में हमको बहुत सारे फिश हुक्स देखने को मिले हैं, चाहे वो बिहार हो या वेस्ट बंगाल हो, जिससे अंदाजा लगाया जाता है कि ईस्टर्न इंडिया पर्टिकुलरली बिहार या वेस्ट बंगाल या आगे फिश पे डिपेंडेंसी काफी उनकी हाई रहती होगी। और फिश के साथ साथ वहां पे लार्ज अमाउंट्स में हमको राइस भी मिला है, मतलब वहां पे मेजर स्टेपल फिश और राइस रहा करता होगा दोस्तों। मतलब जो चालकोलिथिक लोग थे ईस्टर्न रीजन के, उनका main basically source of survival था फिश एंड राइस। आज भी आप देख लीजिए, चाहे आप ईस्टर्न यूपी आ जाएं, आप बिहार आ जाएं, आप वेस्ट बंगाल चले जाएं, तो आज भी फिश और राइस बहुत ही पॉपुलर डाइट है इस पर्टिकुलर एरिया में। उसके बाद अगर हम बात करें कि किस टाइप के घर बनाते होंगे, किस टाइप का मटेरियल यूज करते होंगे, तो जो चालकोलिथिक लोग थे वो बर्न्ड ब्रिक्स, मतलब कि फर्नेस में डाल के ब्रिक्स को बेसिकली पकी हुई ब्रिक्स, ये यूज नहीं करते थे, या अगर देखा भी गया है तो बहुत ही रेयर बेसिकली देखा गया है। जैसे गिलुंड में हमको देखने को मिला है लगभग 1500 बीसी के आसपास, लेकिन बहुत स्मॉल क्वांटिटीज में।
तो अगर ये बर्न ब्रिक्स यूज नहीं करेंगे तो जाहिर सी बात है जो कच्ची ईंटें या मड ब्रिक्स जिसको बोलते हैं उसको एक्सटेंसिवली यूज करते थे वाटल एंड द्वाब के साथ। मतलब जो थैच्ड हाउसेस हैं या कच्चे मकान हैं या झोपड़ी टाइप के मकान हैं, इस टाइप के मकान ये मड ब्रिक्स के साथ, कच्ची ईंटों के, के साथ बनाकर उस वक्त एक गुजर बसर या अपना रेजिडेंस कंस्ट्रक्ट करते थे। लेकिन एक साइट जो बिल्कुल अलग तौर पे निकल कर आती है वो है राजस्थान की अहर साइट। तो राजस्थान की अहर साइट में लोग किस में रहते होंगे? मड ब्रिक्स में, बर्न ब्रिक्स में? बिल्कुल नहीं। और भी एडवांस्ड स्टोन हाउसेस में, पत्थर के बने हाउसेस में रहते हुए दिखाई दिए हैं। जो 200 या 200 जॉर्वे साइट्स हमको मिली हैं, जो कि सबसे लार्जेस्ट बेसिकली चंक मिला है दायमाबाद डिस्ट्रिक्ट जो है गोदावरी वैली का, या जो अभी बेसिकली महाराष्ट्र में पड़ता है, बहुत बड़ी साइट है, रफली 20 हेक्टेयर्स की, जिसमें ऐसा लगता है कि 4000 से ज्यादा लोग, more than 4000 people were basically accommodated in the Jorwe sites which have been found at Daimabad. और ऐसा भी लगता है कि दायमाबाद में जो हमको बेसिकली ड्वेलिंग्स मिली हैं या जहां पे लोग रहते थे, वो मड वॉल, मड ब्रिक्स की वॉल बनाते थे, उसके साथ फोर्टिफाई किया है, किलेबंदी बेसिकली की गई है स्टोन से, ताकि और भी मजबूत उनका घर, उनका रेजिडेंस बन सके। दायमाबाद बेसिकली फेमस है कि इसमें कई सारी हमको ब्रॉन्ज की गुड्स मिली हैं, जो कि ऐसा लगता है कि हड़प्पन कल्चर, क्योंकि हड़प्पन कल्चर ब्रॉन्ज कल्चर था, उससे बोरो की गई हो दोस्तों। अब अगर हम इनाम गांव चले जाएं पूना में बेसिकली, तो इनाम गांव पुणे में जो अर्लियर पहले के चालकोलिथिक फेज था वेस्टर्न महाराष्ट्र का, उसमें हमें लार्ज मड हाउसेस, मतलब कि मिट्टी के बने बड़े घर हमको दिखाई देते हैं। उसके साथ इनाम गांव की जो एक बड़ी पिक्यूलैरिटी है कि लार्ज मड हाउसेस के साथ साथ इनके ओवन्स और उसके साथ साथ इनके circular pit houses, circular pit houses भी हमको देखने को इनाम गांव में मिले हैं। जो बाद का फेज है चालकोलिथिक का, रफली 1300 से लेके 1000 बीसी तक, ये ऐसा लगता है इनाम गांव में हमको जो मिला है उसमें एक घर मिला है जिसमें 5 रूम्स हैं, 4 रेक्टेंगुलर और बीच में एक सर्कुलर। और ऐसा लगता है इसको देख के कि ये सर्कुलर जो बीच का घर होगा ये वहां के चीफ का होगा, और जो 4 रेक्टेंगुलर आसपास हमको घर मिले हैं ये उसकी फैमिली मेंबर्स का हो सकता है या उसके बाकी बेसिकली सेटलमेंट्स का हो सकता है। इस चीफ के घर के पास हमको एक ग्रेनरी भी मिली है, जहां ऐसा लगता है जब लोग चीफ से मिलने आते होंगे तो जो उसको ट्रिब्यूट देते होंगे, जो उसको चढ़ाते होंगे, वो सारा का सारा इस ग्रेनरी में स्टोर किया जाता रहा होगा।
इसका मतलब कि चालकोलिथिक फेज में धीरे धीरे पॉलिटिकल सेटअप डेवलप होना शुरू हो गया कि एक चीफ होगा, उसकी जनता होगी, लोग आएंगे, उसको ट्रिब्यूट देंगे, वो उसको एक जगह स्टोर करेगा, मतलब उसकी कमांड एंड कंट्रोल सेंटर बनना शुरू हो गया। ट्राइबल कल्चर चेंज होने लग गया बेसिकली पावर पॉलिटिकल कल्चर में। इनाम गांव में इन सेटलमेंट्स के अलावा हंड्रेड्स ऑफ हाउसेस, उसके साथ न्यूमरस ग्रेव साइट्स, बहुत सारी कब्र हमको मिली हैं और सैकड़ों घर भी हमको देखने को मिले हैं। और जैसा हमने पहले देखा कि चाहे दाइमाबाद हो, जहां हमने देखा कि मड से बेसिकली अपना घर बनाएंगे, फिर स्टोन से उसको किलेबंदी करेंगे, फोर्टिफिकेशन करेंगे, ऐसा फोर्टिफिकेशन हमको जो इनामगांव साइट है हमारी पुणे में, वहां भी देखने को मिला है दोस्तों। तो इसका मतलब फोर्टिफिकेशन जो है वो चालकोलिथिक फेज में स्टार्ट होना शुरू हो गया था। और हमने थोड़ी देर पहले बात की कि ऐसा लगता है कि चालकोलिथिक कल्चर के लोग शुरुआत से ही स्मेल्टिंग और मेटलर्जी के एक्सपर्ट्स थे। इसका मतलब ये एक्सपर्ट कॉपर स्मिथ्स होंगे, उसके अलावा ये स्किलफुल भी होंगे स्टोन्स में काम करने के, क्योंकि ब्लेड इंडस्ट्री बड़ी फ्लरिश इस वक्त कर रही थी। चाहे वो टूल्स हों, वेपन्स हों, बैंगल्स हों, कॉपर के, ये सारी चीजें हमें अलग-अलग चालकोलिथिक साइट से लगातार मिलती रही हैं दोस्तों। इसके अलावा ये बीड्स बनाते थे और वो बीड्स होती थी सेमी प्रेशियस स्टोन्स की, चाहे वो कैनेलियन हो, सिटाइट हो या क्वार्ट्ज क्रिस्टल हो। उसके अलावा स्पिनिंग और वीविंग भी चालकोलिथिक कल्चर में स्टार्ट हो चुका था। और इसका मेजर प्रूफ है कि जो मालवा है, बेसिकली वेस्टर्न एमपी या मालवा कल्चर जो हमने कहा, या सेंट्रल इंडिया, यहां पर हमको स्पिंडल वोल्स मिले हैं। मतलब टेक्सटाइल में जो कॉटन काटने के या सूत काटने के जो बेसिकली स्पिंडल्स होते हैं, ये हमको काफी अमाउंट्स में मालवा में मिले हैं। कॉटन फ्लेक्स या सिल्क थ्रेड्स, कॉटन सिल्क या सीमल सिल्क जिसको कहते हैं, ये भी हमें महाराष्ट्र में देखने को मिले हैं। इसका मतलब चालकोलिथिक कल्चर के लोग अलग-अलग एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, जिसमें वीट हो, बाजरा हो, मिलेट्स हो, कॉटन हो, राइस हो या फिशिंग हो, इसके साथ-साथ क्लोथ्स बनाने में भी एक्सपर्टीज इन्होंने गेन करना शुरू कर दिया था। इसका मतलब आर्टिशियंस बेसिकली इनके पास थे, इनके पास क्राफ्ट्समैन का भी डेवलपमेंट होना शुरू हो गया, चाहे डिफरेंट टाइप की पॉटरी हो, चाहे बेसिकली स्पिनिंग एंड वीविंग हो, चाहे यूज ऑफ मेटल्स हो। ये अब एक full fledged mature civilisation development करने के लिए जो इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स है वो सब चालकोलिथिक कल्चर ने सप्लाई करना शुरू कर दिया दोस्तों।
अब regional differences, eastern India, western India, central India, south India, तो रीजनल डिफरेंसेस तो जाहिर सी बात है, इतना बड़ा सब कॉन्टिनेंट है, देश है, पहले भी रहे, आज भी हैं, आगे भी रहेंगे। चाहे वो सोशल स्ट्रक्चर में डिफरेंसेस हों, चाहे वो सीरियल्स में डिफरेंसेस हों, चाहे वो पॉटरी में डिफरेंसेस हों, चाहे वो कॉपर स्टोन फेज के बाकी एलिमेंट्स में हो, ये डिफरेंसेस हमको अलग-अलग साइट्स में देखने को या अलग-अलग पार्ट्स ऑफ the subcontinent में देखने को लगातार मिले हैं दोस्तों। जैसे ईस्टर्न इंडिया में राइस प्रोड्यूस होता है, वेस्टर्न इंडिया में बार्ले एंड व्हीट प्रोड्यूस होता है। सिमिलरली क्रोनोलॉजिकली अगर हम देख लें तो जो मालवा और सेंट्रल इंडिया है उसके जो दो इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, कायाथ एंड ईरान, ऐसा लगता है कि ये थोड़ा पहले एस्टैब्लिश हो गई। वहीं पे अगर हम वेस्टर्न महाराष्ट्र या ईस्टर्न इंडिया की साइट्स में चले जाएं तो ऐसा लगता है कि ये sites western Maharashtra, eastern India, जो सेंट्रल इंडिया की साइट्स हैं बेसिकली, या मालवा की साइट्स हैं, उनके बाद डेवलप हुई। तो इस वजह से डिफरेंसेस तो दिखाई देंगे ही दोस्तों। अब बात हो जाए बरियल प्रैक्टिसेस और रिलीजियस कल्ट्स की, कि किस तरीके से ये मुर्दों को दफनाते होंगे या डिस्पोजल करते होंगे और किस तरह का रिलीजन या धर्म बेसिकली या इनके बिलीफ सिस्टम चालकोलिथिक लोगों के डेवलप होना शुरू हो गए थे। महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के लोग ऐसा लगता है कि उनके जो डेड्स थे या डेड पीपल थे उनको अर्न्स में बेसिकली बरी करते थे, उनके घर के फ्लोर के नीचे ही, नॉर्थ टू साउथ पोजीशन में। मतलब महाराष्ट्र में अर्न्स में बेसिकली उनकी डेड बॉडीज को स्टोर करते थे और फ्लोर के नीचे ही उनको बरी कर दिया जाता था। महाराष्ट्र में चालकोलिथिक लोगों की अलग से सिमेट्रीज नहीं हुआ करती थी, मतलब बेसिकली शवगृह या, या बेसिकली ग्रेवयार्ड्स अलग से नहीं होते थे, घर के अंदर ही उनका बरियल किया जाता था। अब आप नेक्स्ट फेज देख लें, हड़प्पन फेज, ज्यादा सिविलाइज्ड फेज, ज्यादा डेवलप्ड फेज, ज्यादा अर्बनाइज्ड फेज। हड़प्पन्स अपने घर में बरियल की प्रैक्टिस को फॉलो नहीं करते थे। हड़प्पन्स की सेपरेट सिमेट्रीज हुआ करती थी जो आज भी हम फॉलो कर रहे हैं कि अगर घर में किसी की डेथ हो जाए तो हम घर में बरी नहीं करते, उसका जो भी ग्रेवयार्ड होगा यहां जहां पे शमशान बेसिकली होगा वहां पर जाके आप उसके लास्ट राइट्स करते हैं, वहीं पे उसका डिस्पोजल करते हैं। इसी तरीके से जो पॉट्स, पॉट्स के अलावा कुछ कॉपर ऑब्जेक्ट्स, ये भी उनकी ग्रेव्स के साथ, डेड बॉडी के साथ रखे जाते थे।
तो जैसी पहले कल्चर था, इनफैक्ट हमने देखा कि बुर्जवाम जो जम्मू एंड कश्मीर के साइड है श्रीनगर के पास, वहां पे तो उनके पेट डॉग्स को भी रखा जाता था उनकी ग्रेव में। यहां पर कुछ कॉपर ऑब्जेक्ट्स, कुछ पॉट्स की जो नेक्स्ट लाइफ होगी, अगला जो जीवन होगा, उसमें ये सारी चीजें, अगले नेक्स्ट वर्ल्ड में ये सारी चीजें काम आ सकती हैं। तो ये बात हो गई इनके बरियल प्रैक्टिस की। अब बात हो जाए रिलीजन की। नियोलिथिक एज तक हमने रिलीजन की किसी तरह की बात नहीं छेड़ी, लेकिन अब वक्त आ गया है कि रिलीजियस एलिमेंट्स भी हमको देखने को मिलना शुरू हो गए हैं। और सबसे पहले रिलीजियस एलिमेंट्स हमको किस टाइप के मिले होंगे? हमको कई सारे टेराकोट फिगर्स मिले हैं विमेन के, जिससे ऐसा लगता है कि जो चालकोलिथिक कल्चर था, चालकोलिथिक पीपल थे, ये मदर गॉडेस को बेसिकली ज्यादा मानते थे। उसके अलावा कई सारी हमको अनबेक्ड, मतलब एकदम बिना पकी हुई या कच्ची न्यूड क्ले फिगरीन्स भी मिली हैं, जो ऐसा लगता है कि वर्शिप में काम में आती होंगी। उसके अलावा हमें एक फिगर मिला है मदर गॉडेस का, जो वेस्टर्न एशिया से काफी मेल खाता है। इसका मतलब कहीं ना कहीं कल्चरली कनेक्टेड हम उस वक्त भी रहे होंगे, आज भी हैं और फ्यूचर में ही रहेंगे। और ये हमें मदर गॉडेस का फिगर मिला है इनाम गांव इन पुणे। मालवा और राजस्थान की अगर हम बात देख लें तो इन्होंने बुल टेराकोटोस को काफी मात्रा में प्रमोट किया। इसका मतलब उस वक्त ऐसा लगता है कि bull was the symbol of a religious cult. कोई ना कोई ऐसा सेक्शन रहा होगा, चाहे वो हम बात देख लें मालवा की, चाहे हम बात देख लें राजस्थान की, जहां पे बुल की बेसिकली या बैल की वर्शिप की जाती रही होगी। तो रिलीजियस वाइज या religion wise terracotta figurines of women means mother goddess, उसके साथ साथ bull, they were the symbols of a religious cult in some ways. अच्छा, बरियल प्रैक्टिस की हमने बात की कि अगर महाराष्ट्र की बात हो तो फ्लोर के नीचे ही बरी कर देते थे अर्न्स में, उसके साथ कुछ कॉपर एलिमेंट्स एटसेट्रा भी वो डाल देते थे नेक्स्ट वर्ड के लिए। क्या पता चलता है इससे? इसका मतलब कि जो बरियल प्रैक्टिसेस हैं, इस वक्त की बरियल प्रैक्टिसेस से हमको लगने लग गया कि सोशल इनइक्वालिटीज स्टार्ट हो गई थी चालकोलिथिक सोसाइटी में। हमने ये भी देखा इनाम गांव में जो हमको घर मिला, चीफ का घर सर्कुलर, अगल बगल में चार रूम जो कि रेक्टेंगुलर, पास में ग्रीनरी, मतलब चीफ का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हो गया। बरियल प्रैक्टिसेस में भी वो सोशल इनइक्वालिटीज धीरे धीरे रिफ्लेक्ट होना शुरू हो गई। और ये हायरार्की हमको जॉर्वे सेटलमेंट जो है हमारे महाराष्ट्र में, उनमें भी देखने को लगातार मिली है दोस्तों।
टू टीयर हैबिटेशंस हमको देखने को मिले हैं, बहुत सारे लार्ज सेटलमेंट्स और बहुत सारे छोटे सेटलमेंट्स। लेकिन चाहे वो लार्ज सेटलमेंट्स हों या स्मॉल सेटलमेंट्स हों, दोनों में ही हमको ऐसा लगता है कि चीफ और चीफ का जो परिवार था वो बेसिकली रेक्टेंगुलर हाउसेस में रहते होंगे। उसके अलावा जो बाकी जनता थी वो हो सकता है राउंड हट्स में उनके आसपास रहने शुरू कर दिया होगा। इनाम गांव में आप देख लें, जो क्राफ्ट्समैन थे, मतलब बेसिकली जो अलग-अलग स्किल्स में, चाहे वो कॉपरस्मिथ हो, चाहे वो वुड वर्कर हो, एटसेट्रा एटसेट्रा, ये सब वेस्टर्न फ्रिंजेस पे रहते थे। मतलब जो उनका गांव या सेटलमेंट होता था उसके वेस्ट पार्ट पे क्राफ्ट्समैन रहते थे। जो चीफ था ऐसा लगता है वो सेंटर में रहता था। और ऐसा भी लगता है इन दोनों चीज के कि चीफ सेंटर में रहेगा, जो क्राफ्ट्समैन है, जो काम करने वाले लोग हैं, लेबर क्लास जिसको आप कह सकते हैं, वो वेस्टर्न फ्रिंज में रहेगा। सोशल डिस्टेंस स्टार्ट हो चुका था कि जो पावर में होगा वो सेंटर में होगा, जो काम करने वाले लोग होंगे वो उससे दूर बाहर की तरफ रहेंगे। अगर आप ग्रेव्स देख लें, चाहे वो चंदौली हो चाहे वो नेवासा हो, दोनों ही वेस्टर्न महाराष्ट्र की साइट्स हैं। कई सारे हमको चिल्ड्रन भी बेसिकली बरिड मिले हैं कॉपर बेस्ड नेकलेसेस के साथ। कुछ में कुछ पॉट्स भी उन चिल्ड्रन, छोटे बच्चों के साथ बरी किए हुए मिले हैं। उसी तरीके से इनाम गांव में एक एडल्ट हमको मिला है जो कि बरिड है कुछ पॉटरी और कुछ कॉपर एलिमेंट्स के साथ। अगर आप कायथ देख लें, इसमें 29 कॉपर बैंगल्स मिले हैं और दो यूनिक कुल्हाड़ी या दो टू यूनिक एक्सेस भी हमको वहां पर बरी मिली हैं दोस्तों। इनके साथ necklaces of the semi precious stones, chestertite हो, कैरेनिल हो, ये भी हमको देखने को अलग-अलग जगह मिली है। इसका मतलब अब बात समझिए कि कॉन्सेप्ट हमने देखा chief, social distancing, social inequalities, burial practices, religion कैसा था, पॉटरी कैसा था, एग्रीकल्चर कैसा था, बुल्स की क्या इंपॉर्टेंस थी, मतलब गॉडेस को कैसे बेसिकली ये प्रे करते थे या मानते थे, necklaces, precious stones, semi precious stones जब हम, हमको देखने को मिले, इसका मतलब चालकोलिथिक कल्चर में ही जो आज भी चला आ रहा है, ये जो ऑब्जेक्ट्स ऑफ एफ्लुएंस थे, मतलब रईसी के जो सिंबल्स थे कि अगर कोई हीरा पहन रहा है, कोई जवाहरात पहन रहा है, कोई डायमंड पहन रहा है, कोई गोल्ड पहन रहा है, तो मतलब वो बाकी सोसाइटल मेंबर से थोड़ा सा ज्यादा रईस है। ये चीज ऐसा लगता है चालकोलिथिक कल्चर में भी कहीं ना कहीं शुरू हो गई थी दोस्तों।
अब क्रोनोलॉजिकली आगे बढ़ते हैं। क्रोनोलॉजिकली अगर हम देखें तो गणेश्वर साइट है जो कि सीकर झुंझुनू एरिया, जो कि राजस्थान में खेतड़ी एक जगह है, खेतड़ी, जहां पे कॉपर लार्ज अमाउंट्स में मिलता है, वहां का थोड़ा सा डिस्कशन हो जाए। तो खेतड़ी में क्योंकि कॉपर लार्ज अमाउंट्स में बेसिकली मिला करता था, तो बहुत सारे हमको जो गणेश्वर साइट है खेतड़ी राजस्थान के पास में, यहां पे कॉपर के arrowheads, spear heads, fish hooks, colts, bangles, chisels ये भी देखने को मिले हैं। तो जो मेटल जहां पे इजीली अवेलेबल हो, चाहे वो टूल्स हो, वेपन्स हो, एग्रीकल्चरल इंप्लीमेंट्स हो, इवन आपके ऑर्नामेंट्स हो, उसमें भी ये सारी चीजें धीरे-धीरे लार्ज अमाउंट्स में उसका अपटेक बढ़ना शुरू हो जाता है। बहुत सारी जो चीजें हमको मिली हैं गणेश्वर साइट पे, ये बहुत सारी चीजें हमको जो इंडस वैली की साइट्स हैं उनसे सिमिलैरिटी को भी दिखाते हैं। इसका मतलब कहीं ना कहीं एक कंटिन्यूटी या कॉन्टैक्ट कंटिन्यूअसली रहा होगा चालकोलिथिक कल्चर और इंडस वैली या हड़प्पन सिविलाइजेशन के बीच में। कई सारी चालकोलिथिक कल्चर साइट्स जो हैं, जैसा हमने पहले डिस्कशन किया कि वो हड़प्पन कल्चर से भी यंग हैं। अब क्रोनोलॉजिकली तो पहले चालकोलिथिक कल्चर आना चाहिए और चालकोलिथिक से पहले नियोलिथिक आना चाहिए, नियोलिथिक, चालकोलिथिक और उसके बाद हड़प्पन कल्चर। लेकिन कई सारी साइट्स हमें हड़प्पन कल्चर के बाद की बेसिकली मिलती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हड़प्पन कल्चर या इंडस वैली सिविलाइजेशन और इन चालकोलिथिक साइट्स में कोई कनेक्शन नहीं दिखाई देता है। मालवा कल्चर रफली 1700 से 1200 बीसी में एग्जिस्ट करता था, जो हमें मिला है नवटोली, ईरान, नागदा। ये तीनों ही साइट्स नॉन हड़प्पन साइट्स मानी जाती हैं। मतलब हड़प्पन सिविलाइजेशन जो रफली माना जाता है 1900 बीसी के आसपास, जिसका डिके हो गया, डिक्लाइन हो गया, ये उससे भी नई साइट्स हैं, उसके बावजूद भी हड़प्पन कल्चर के साथ इनका कोई कनेक्शन देखने को नहीं मिला है दोस्तों। सिमिलरली अगर हम देखें कि आप चाहे सदर्न इंडिया देख लें, आप ईस्टर्न इंडिया देख लें, तो यहां पर भी हमको जो चालकोलिथिक सेटलमेंट्स मिले हैं, ये भी जो हमारा हड़प्पन कल्चर रहा है उसके साथ बहुत ज्यादा इंटरडिपेंडेंस या एक्सचेंजेस देखने को नहीं मिले हैं। लेकिन जो साउथ इंडिया है उसमें जो चालकोलिथिक सेटलमेंट्स या कल्चर हमको देखने को मिला है वो क्लियरली जो नियोलिथिक सेटलमेंट्स थे या नियोलिथिक कल्चर्स थे उन्हीं के एक्सटेंशन के रूप में देखने को मिला है। इसी तरीके से अगर आप चालकोलिथिक एलिमेंट्स देख लें, चाहे वो विंध्यन रीजन हो, चाहे वो बिहार हो, चाहे वो वेस्ट बंगाल हो, ये चालकोलिथिक साइट्स भी हड़प्पन कल्चर के साथ किसी तरह की कनेक्टिविटी या डिपेंडेंस नहीं प्रमोट या शो करती हैं दोस्तों।
बहुत सारे प्री हड़प्पन चालकोलिथिक कल्चर्स जिसमें फार्मिंग कम्युनिटीज हो, चाहे वो सिंध हो, बलूचिस्तान हो, राजस्थान हो, सभी जगह, क्योंकि एग्रीकल्चर एक्टिविटी जब बढ़ने लग गई, इन्होंने एक एटमॉस्फेयर क्रिएट किया जिससे जो अर्बन सिविलाइजेशन है हड़प्पा की, उसका जन्म हो सके। चाहे वो अमरी हो, कोट डिजी हो सिंध में, कालीबंगा हो, या फिर गणेश्वर साइट राजस्थान की जिसके बारे में अभी हमने बात करी, ये सारी साइट्स हमें दिखाती हैं कि लार्ज स्केल फार्मिंग कम्युनिटीज। और ऐसा भी लगता है कि जो चालकोलिथिक फार्मिंग कम्युनिटीज थी वो धीरे धीरे हिल्स और रिवर बैंक से अब प्लेन्स की तरफ मूव करना शुरू हो गई, चाहे वो इंडस के प्लेन्स हों। और उसके बाद इन्होंने कॉपर स्टोन से नई टेक्नोलॉजी, ब्रॉन्ज टेक्नोलॉजी की तरफ मूव करना शुरू किया। तो जब एग्रीकल्चर बेसिकली लार्ज स्केल पे होने लगी, जब इन्होंने हिल्स और रिवर से प्लेन्स की तरफ मूव करना शुरू किया, जब इन्होंने कॉपर और स्टोन से आगे ब्रॉन्ज की टेक्नोलॉजी को बेसिकली अडॉप्ट करना शुरू किया, रिलीजियस एलिमेंट्स हम देख ही चुके हैं, सोशल इनइक्वालिटीज हम देख ही चुके हैं, हाउस बिल्डिंग हम देख ही चुके हैं, स्मेल्टिंग हम देख ही चुके हैं, मेटलर्जी हम देख ही चुके हैं, पावर स्ट्रक्चर डेवलप होना हम देख ही चुके हैं। तो ये सारे एलिमेंट्स चालकोलिथिक साइट्स कल्चर्स ने जो प्रॉपर फुल फ्लेजेड सिविलाइजेशन है या first civilization of Indian subcontinent हम जिसे कहें, Harappan culture, Indus valley civilization, उसको जन्म देने के लिए सारे एलिमेंट्स को सप्लाई करना शुरू कर दिया। दोस्तों, चालकोलिथिक कल्चर में जो ज्यादातर लोग थे जनरली एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट थे, और ज्यादातर लोग, जैसा हमने कहा कि पहाड़ या रिवर जंक्शंस, ऐसी जगह ही जनरली लोग रहते थे। लेकिन जैसे जैसे टाइम गुजरा, ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज के बाद आयरन एज एटसेट्रा एटसेट्रा, तो फिर लोगों ने प्लेन्स में मूव करना शुरू किया, क्योंकि आयरन ब्रॉन्ज स्ट्रांग है, वो प्लेन्स में जो जंगल्स हैं, ट्रीज हैं, उनको कट करके उनको बेसिकली आपके लिए फ्लैट प्रोवाइड कर सकता है, जहां पे आप एग्रीकल्चर कर सकते हैं, जहां पे आप सेटल हो सकते हैं। जो चालकोलिथिक साइट्स हैं मिड गैंगेटिक जोन की और वेस्ट बंगाल की, ये रफली 1500 से 700 बीसी या उससे भी बाद की हैं। इसका मतलब हड़प्पन कल्चर के बाद की है मिड गैंगेटिक वेस्ट बंगाल बिहार की चालकोलिथिक साइट्स। वेस्ट बंगाल में जैसे पांडु राजा डिबी या फिर महिषाडाल, ये दोनों साइट्स वेस्ट बंगाल की इंपॉर्टेंट चालकोलिथिक साइट्स हैं।
जितनी भी साइट्स हैं, खासतौर से mid and lower Gangetic area की, यहां पर हमको स्टोन टूल्स बेसिकली ज्यादा देखने को मिले हैं और कॉपर हमें यहां पे कम क्वांटिटीज में या बहुत कम क्वांटिटीज में देखने को मिला है। सेंट्रल और वेस्टर्न इंडिया की बात कर लें तो यहां पर ऐसा लगता है चालकोलिथिक कल्चर्स 1200 बीसी के आसपास पूरी तरह खत्म हो गए। तो सेंट्रल इंडिया और वेस्टर्न इंडिया के चालकोलिथिक कल्चर या जो मालवा कल्चर सबसे पुराने कल्चर, सबसे रिच कल्चर, और इनका डिके भी ऐसा लगता है कि सबसे पहले होना शुरू हो गया। जो जॉर्वे कल्चर थे महाराष्ट्र के, जिसमें नियोलिथिक के भी कुछ एलिमेंट्स, जिसमें चालकोलिथिक के भी कुछ एलिमेंट्स, ये 700 बीसी तक लेकिन कंटिन्यू करता रहा। कई सारे पार्ट्स में जो चालकोलिथिक का कौन सा पॉटरी था, ब्लैक एंड रेड वेयर, ये हमें कंटिन्यू मिला सेकेंड सेंचुरी बीसी तक, मतलब पूरी तरह खत्म नहीं हुआ। लेकिन बाय एंड लार्ज हमें एक गैप दिखाई देता है लगभग फोर टू सिक्स सेंचुरीज का between end of Chalcolithic culture and rise of early historic cultures in central and western India, कि चालकोलिथिक कल्चर खत्म हो गया और बेसिकली वहां पर जो अर्ली हिस्टोरिक कल्चर वेस्टर्न और सेंट्रल इंडिया में जिसका जन्म हुआ, इसके बीच में चार से छह सेंचुरी, चार सौ से छह सौ साल का गैप हमें दिखाई देता है। वेस्टर्न इंडिया और वेस्टर्न एमपी में अगर हम बात कर लें तो चालकोलिथिक हैबिटेशंस जो हैं, ऐसा लगता है 1200 बीसी के आसपास इसलिए खत्म होना शुरू हो गया क्योंकि उस वक्त बारिश में कमी आ गई, रेनफॉल कम होने लग गया। और वेस्ट बंगाल, बिहार और ईस्टर्न जो चालकोलिथिक साइट्स वो इसलिए कंटिन्यू कर पाई क्योंकि मिड गैंगेटिक जोन में बारिश की आज तक कभी कोई कमी नहीं रही। तो उनके पास वो सारे इंग्रेडिएंट्स थे, अच्छी सॉइल थी, अच्छा क्लाइमेट था, रेनफॉल था, तो ईस्टर्न इंडिया का चालकोलिथिक कल्चर लगभग 700 बीसी तक कैरी ऑन कर पाया। लेकिन सेंट्रल इंडिया और वेस्टर्न इंडिया का चालकोलिथिक कल्चर क्योंकि बारिश कम हो गई तो लगभग 1200 बीसी के बाद सर्वाइव नहीं कर पाया दोस्तों। इसी तरीके से अगर आप रेड सॉइल एरियाज देख लें, जैसे साउथ इंडिया में black cotton soil, eastern India में रेड सॉइल, वहां पर अगर आप देख लें तो ईस्टर्न इंडिया में ऐसा चार से छह सेंचुरीज का कोई गैप हमें नहीं दिखाई देता है। इसका मतलब जैसे ही चालकोलिथिक साइट्स खत्म होती हैं उसके बाद हमको वहां पर आयरन फेज का एडवेंट दिखाई देना शुरू हो जाता है। और जब आयरन फेज स्टार्ट हो जाता है तो फुल फ्लेजेड एग्रीकल्चर स्टैब्लिश होना शुरू हो जाता है, क्योंकि आयरन स्ट्रांग है, कट कर सकता है, टूल्स बना सकते हैं, वेपन्स बना सकते हैं जो आप कॉपर और ब्रॉन्ज से शायद ना बना पाए।
तो इसका मतलब मोटी मोटी बात कि सेंट्रल इंडिया, वेस्टर्न इंडिया के चालकोलिथिक कल्चर पहले शुरू हुए, पहले खत्म हुए। मेन इनका रीजन खत्म होने का था कि शायद रेनफॉल यहां कम हो गई, क्योंकि ऐसे एरियाज में ही वो डेवलप हुए थे। ईस्टर्न इंडिया के लेट शुरू हुए और लेट ही खत्म हुए, और खत्म होने के बावजूद भी जो आयरन फेज आया वो बिना किसी गैप के वहां पर आना शुरू हो गया दोस्तों। सिमिलरली साउथ इंडिया की अगर हम बात देख लें तो साउथ इंडिया में चालकोलिथिक कल्चर ट्रांसफॉर्म हो गया मेगालिथिक कल्चर, जो कि अगेन आयरन फेज है। तो साउथ इंडिया हो चाहे ईस्टर्न इंडिया हो, यहां पे हमको गैप नहीं दिखाई देता है, लेकिन वेस्टर्न इंडिया और सेंट्रल इंडिया में हमको चालकोलिथिक कल्चर का एंड और नया कल्चर आयरन फेज स्टार्ट होने में गैप हमको दिखाई देता है दोस्तों। तो ये बात हो गई कि तीनों में किस तरह का बेसिकली डिफरेंस है। अब कुछ लिमिटेशंस अगर हम देख लें चालकोलिथिक कल्चर की, तो चालकोलिथिक लोग डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स करते थे, फिर चाहे वो कैटल हो, शीप्स हो, गोट्स हो, और उनको अपने कोर्टयार्ड में बांध कर भी रखते थे। लेकिन ये जो एनिमल्स को डोमेस्टिकेट किया जाता था, ऐसा लगता है चालकोलिथिक कल्चर तक उनको उनके मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स के लिए नहीं किया जाता था, बल्कि उनको स्लॉटर करके उनके मीट के लिए शायद डोमेस्टिकेशन किया जाता रहा हो। इसका मतलब जो एनिमल्स का फुल पोटेंशियल था वो चालकोलिथिक कल्चर के लोग पूरा नहीं उठा पा रहे थे। और ये चीज प्रूव होती है कि अगर आप ट्राइबल पॉपुलेशन देख लें आज की भी, खासतौर से जो गोंड्स हमारे ट्राइबल पॉपुलेशन है बस्तर में, वो भी आज तक जो कैटल्स हैं या एनिमल्स हैं उनको बेसिकली मिल्क के लिए डोमेस्टिकेट नहीं करते। वो सिर्फ उनके मिल्क को यंगर एनिमल्स को फीड करने के लिए यूज करते हैं, लेकिन खुद उन एनिमल्स को स्लॉटर करके उनको कंज्यूम करते हैं। इसका मतलब कि मीट के साथ साथ उनका जो मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट्स का यूज हो सकता था एनिमल्स का, वो चालकोलिथिक के लोग नहीं कर पाए दोस्तों। जो चालकोलिथिक लोग थे, ब्लैक कॉटन सॉइल थी क्योंकि कॉटन उगाया जाता था, वो सेंट्रल और वेस्टर्न इंडिया की, ये लोग एक्सटेंसिव स्केल पे एग्रीकल्चर नहीं करते थे, मतलब स्मॉल अमाउंट्स में ही सिर्फ एग्रीकल्चर करते थे, क्योंकि ना ही तो हमें प्लॉज मिले हैं, हल मिले हैं, ना ही हमें होज मिले हैं। इसका मतलब स्मॉल डिगिंग स्टिक्स के थ्रू या माइक्रोब्लेड्स के थ्रू वो अपने एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को आगे बढ़ाते होंगे। उसके साथ हमें परफोरेटेड स्टोन डिस्क मिले हैं, जो कि डिगिंग स्टिक्स कि आप जब खोदने के लिए कोई स्टिक यूज करेंगे उसके साथ डिस्क आप लगा देंगे तो ऐसा लगता है कि स्लैश एंड झुम कल्टीवेशन करते हो। मतलब कि एक एरिया में गए, वहां से जंगल को साफ किया, सेटल हुए, प्रोड्यूस किया, जब उसकी फर्टिलिटी दो तीन क्रॉप्स के बाद कम होने लगी उसको पूरे को जलाया और नेक्स्ट एरिया में मूव हो गए। ये एरिया जब खाली रहेगा कुछ दिन तक तो बारिश और बाकी नेचुरल एलिमेंट्स की वजह से फिर से ये पनपने शुरू हो जाएगा। और ये बेसिकली स्लैश एंड बर्न या झुम एग्रीकल्चर या कल्टीवेशन काफी ट्राइबल्स द्वारा काफी रिसेंटली रिसेंट टाइम्स तक भी प्रैक्टिस किया जाता रहा है। एक जनरल वीकनेस ऐसी दिखाई देती है उस वक्त कि हमें लार्ज बरियल मिला है बहुत सारे चिल्ड्रन का वेस्टर्न महाराष्ट्र में, कि ऐसा लगता है कि हालांकि चालकोलिथिक लोग फूड प्रोड्यूसिंग इकोनॉमी की तरफ तो बढ़ गए थे, लेकिन इनका जो इन्फेंट मोर्टेलिटी था वो बहुत हाई था। इसका मतलब इनका न्यूट्रिशन, मेडिकल नॉलेज या पैंडेमिक्स, एपिडेमिक्स का जो आउटब्रेक था उसके साथ कैसे डील किया जाए, इसकी नॉलेज चालकोलिथिक लोगों में काफी वीक थी, कम थी। इसके अलावा चालकोलिथिक लोगों को ऐसा लगता है कि आर्ट कि टिन को कॉपर के साथ कैसे मिला के ब्रॉन्ज बनाया जाए जो ज्यादा स्ट्रांग होता है, जो हड़प्पन कल्चर वालों ने बनाया, जिससे वो पूरी तरह अर्बनाइज सिविलाइजेशन की तरफ बढ़ सके, वो बेसिकली चालकोलिथिक लोग नहीं कर पाए। और ये ब्रॉन्ज टूल ही है जिसने दुनिया की जो सबसे पुरानी सिविलाइजेशन है, चाहे वो क्रीट हो, चाहे वो इजिप्शियन सिविलाइजेशन हो, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन हो, या हमारी खुद की इंडस वैली सिविलाइजेशन हो, उसको बेसिकली सपोर्ट किया, उसको राइज होने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। तो ये भी एक लिमिटेशन रह जाती है। अब अगर हम बात कर लें कि रीडिंग और राइटिंग की, तो ऐसा लगता है कि चालकोलिथिक या कॉपर स्टोन एज जो पीपल थे दे could not right. उसके अलावा ना ही बेसिकली चालकोलिथिक एज में सिटीज का डेवलपमेंट हो पाया था। ये जितने भी एलिमेंट्स हैं, चाहे वो सिटीज का डेवलपमेंट हो, चाहे रीडिंग राइटिंग हो, चाहे बेसिकली ब्रॉन्ज हो, उसके बाद लार्ज स्केल सेटल कल्टीवेशन हो या प्लेन्स में आके कल्टीवेशन हो, ये सारी चीजें स्टार्ट हुई हमारी जो पहली सिविलाइजेशन है, द इंडस वैली सिविलाइजेशन। लेकिन उसके लिए सारी कंड्यूसिव एनवायरनमेंट चालकोलिथिक लोगों ने, चालकोलिथिक कल्चर ने उस वक्त प्रोड्यूस करना शुरू कर दिया। तो दोस्तों ये बात हो गई नियोलिथिक के बाद चालकोलिथिक कल्चर की। अब एक क्विक रिकैप हमारा हो जाए चालकोलिथिक कल्चर का कि 2800 टू 2200 बीसी जो गणेश्वर डिपॉजिट्स हमको राजस्थान में मिले हैं, जो अह चालकोलिथिक कल्चर है जहां पे स्टोन के हाउसेस भी हमको मिले हैं, वो है बेसिकली 2100 टू 1500 बीसी। और अह को तामावती भी पहले कहा जाता था, जो कि बनास वैली ऑफ राजस्थान के पास सिचुएटेड है। Black and red ware start हुआ 2000 बीसी के बाद, और जो कायथ चालकोलिथिक कल्चर है एमपी में वो 2000 टू 1800 BC. Malwa culture 1700 to 1200 BC.
जो चालकोलिथिक बर्न ब्रिक्स हमको गिलिंड में मिली हैं वो रफली 1500 BC, but majorly chalcolithic culture basically mud bricks को रिप्रेजेंट करता है। जॉर्वे कल्चर महाराष्ट्र का 1400 टू 17 700 बीसी। चालकोलिथिक हैबिटेशंस चाहे वेस्टर्न इंडिया हो सेंट्रल इंडिया हो 1200 बीसी के आसपास खत्म होना शुरू हो गई, लेकिन ईस्टर्न इंडिया और साउथ इंडिया की साइट्स आगे तक कैरी ऑन करती रही। उसके अलावा अगर आप देख लें तो सेंट्रल इंडिया वेस्टर्न इंडिया में चालकोलिथिक कल्चर और नए फेज में 4 से 6 सेंचुरीज का गैप था, वो गैप हमको ईस्टर्न इंडिया और साउथ इंडिया में देखने को नहीं मिलता है। तो दोस्तों, नियोलिथिक और चालकोलिथिक को एक्सटेंसिवली कवर करने के बाद so now the stage is set for lecture number 9, जिसका आप बहुत समय से वेट कर रहे होंगे, the Indus Valley Civilization. So stay tuned for our next set of videos. Until then, जय हिंद, जय भारत।